पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर समय के साथ शुरू करेंगे और ये आपका समय शुरू होता है अब। चलो ठीक है भाई, चलो अब ये ब्लॉक ब्लॉक नहीं करूंगा मैं किसी को, है ना, ये सब तुम लोग देख लो। मैं कमेंट सेक्शन को बिल्कुल नहीं देख रहा हूं, देखो टाइम नहीं है बिल्कुल भी दोस्तों यार, फोकस करो, दस दिन बच गए अब, फर्जी बना नहीं करना देखो। और मेरा फिर निवेदन है, जो पढ़ाई वाला बच्चा है वही मेरी क्लास में रहे, नॉन सीरियस के लिए जगह नहीं है यहां पर। चलो बस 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 बस, आइए देखिए सवाल इतना प्यारा है। अच्छा एक गलती आप क्या करेंगे, सुनिए, आप परसेंटेज आपने पढ़ा होगा, मुझे नहीं पता इस सवाल का जवाब आपका आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सुनिए, बड़ा सिंपल सवाल है कि बोल रहा है कि एक टेस्ट हुआ, अच्छा पवन को क्या है दस परसेंट ज्यादा मिले अनवर से, पवन को दस परसेंट ज्यादा मिले अनवर से, ठीक है भाई रुक जाओ अभी, अनवर को पांच परसेंट ज्यादा मिले रमेश से। सवाल पहले पूरा पढ़ना है, गलती क्या होती है हम बनाते शुरू हो जाते हैं, दस परसेंट ज्यादा है सीधा करने लग जाएंगे सौ एक सौ दस। प्लीज अभी रुको, पहले पूरा पढ़ लो, है ना। तो रमेश को कितने नंबर मिल रहे हैं, देखो रमेश को कितने नंबर मिल रहे हैं, तीन सौ मिल रहे हैं, कितने में से, चार सौ में से। तो रमेश कितना कितना परसेंट मिल रहा है, वही ए परसेंट बी, तीन सौ कितना है भाई, रमेश को पचहत्तर परसेंट मिल रहे हैं, ठीक है। तो भाई अनवर को कितने मिल रहे हैं, अनवर को मिल रहे हैं पांच परसेंट ज्यादा, एटी परसेंट, इससे पांच ज्यादा। और पवन को कितने मिल रहे हैं, दस परसेंट ज्यादा, नाइन्टी परसेंट। नाइन्टी परसेंट किसका, चार सौ का, तीन सौ साठ। देखो अप्रोच कितनी इजी कर दी मैंने, मुझे नहीं पता आपने कैसे बनाया होगा, but this is a very interesting approach और मजेदार अप्रोच है, क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। हाउस that. देखो भाई जिसको सिंप्लीफिकेशन पढ़ना है वो जा सकता है, है ना, जिसको अर्थमेटिक पढ़ना है वो आ सकता है। हाँ या ना में जवाब दो। मैंने कहा जिसको सिंप्लीफिकेशन पढ़ना है भाई वो जा सकता है, और जिसको परसेंटेज पढ़ना है वो आ सकता है। चलो next question number two start. Important है, दबा के शेयर करना दोस्त, पहले ही कह रहा हूं, दो हजार से कम नहीं चाहिए। देखो मोटिवेशन आना चाहिए मेरे अंदर भी, आज आग लगा दो आज कमेंट बॉक्स में।
परसेंटेज का टेबल में लास्ट में प्रोवाइड कर दूंगा गुड्डू बेटा। चलो 40 सेकंड से ऊपर मत दीजिए। देखो बेटा ये प्रीलिम्स के सवाल है ना, तो इस पे 40 सेकंड वक्त अगर आप ले रहे हो तो ज्यादा ले रहे हो। सर प्लीज एक बार बता दो परसेंटेज की। देखो सुनो सुनो यार, तुम लोग कितने कमेंट्स होंगे ना, 1600 बच्चे वॉचिंग है इस समय, 1600 कमेंट लूंगा तो मैं तो पढ़ा ही नहीं पाऊंगा। कमेंट आपसे मेरा निवेदन है भाई, तुम लोग लास्ट समय चल रहा है, फोन ऐसे कर लो, ऐसे फुल मोड में ऐसे, बस केवल क्वेश्चन और आपकी निगाहें सवाल पर। वीडियो को पॉज करो, बनाओ, देखो कि arun sir ने वही बनाया जो मैंने बनाया, बस ये काम करने आए हो यहां पर, आ जाओ। सवाल क्या है कि रिडक्शन हुआ इतने परसेंट का, तो आपने अमरूद 8 किलो ज्यादा खरीद लिए 1600 रुपए में, बताइए अमरूद कितने रुपए किलो है। देखिए अमरूद ज्यादा खरीद लिए कब, जब प्राइस कम हुआ। तो आपको पता होगा जो प्राइस होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, कंजप्शन के, है ना। ये तो सबको पता ही होगा, नहीं पता तो फिर मैंने पढ़ाया ये कॉन्सेप्ट कि प्राइस इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है कंजप्शन के। तो रिडक्शन क्या हुआ, प्राइस में हुआ। अच्छा अब देखो फ्रैक्शन वैल्यू फिर से आ गई, इसका मतलब होता है थ्री बाई एट। तो मतलब क्या हुआ, ये रहा प्राइस और ये रहा कंजप्शन, ठीक है सर। तो प्राइस पहले 8 रुपए था भाई, तीन बाई आठ का मतलब कि पहले 8 रुपए की कीमत थी, अब कीमत 3 रुपए कम हो गई तो कीमत 5 हो गई। तो कंजप्शन पहले 5 होगा और अब कंजप्शन 8 हो जाएगा, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक है दोस्त, कि पहले प्राइस 8 रुपए था और अब 5 हो गया, तो पहले कंजप्शन 5 था, 8 हो गया। कंजप्शन कितना बढ़ा, 3, 3 बराबर कितना है, 8 KG. How's that, comment fast. Sorry हाँ रिड्यूस ही तो हुआ है, हाँ डन। तो 3 बराबर कितना है, 8। तो इसका मतलब 3 बराबर 8, ये समझ आया ना कि 3 प्राइस कम हुआ, देखो ना रिडक्शन हो रहा है, 8 से 5 हो रहा है, तो कंजप्शन 5 से 8, तो 3 बराबर 8। इसका मतलब क्या हुआ, देखो कि 1 बराबर आठ बाई तीन, तो पहले कितना खरीद रहा हूं, ये पहले वाली क्वांटिटी 5 बराबर चालीस बाई तीन के जी। तो इसका मतलब पहले वो इतना किलो खरीद रहा है, ये वाला कितने रुपए में, 1600 में। तो 1600 रुपए में मैं इतना किलो खरीद रहा हूं, चालीस बाई तीन से डिवाइड कर दो, 40 से 40 बार 1 किलो हो गया 120 रुपए का। कैसा लगा सवाल? Good evening, good evening, good evening सभी को नमस्कार। हाथ जोड़ के निवेदन, प्राइस इनवर्सली प्रोपोर्शनल है कंजप्शन का। मैंने कहा प्राइस 8 था, कंजप्शन 5 हो गया, कंजप्शन 5 है 8 हो गया। अब बेसिक जिसने नहीं पढ़ा उसको देख लो कि मैंने क्या नहीं पढ़ा है बेसिक में। तो मैंने कहा 3 बड़ा बराबर 8, 1 बराबर आठ बाई तीन, तो ये कंजप्शन ओरिजिनल है, 5 बराबर इतना कंजप्शन पहले कर रहा है, 1600 रुपए को डिवाइड कर दिया 1 किलो 120 रुपए का।
बराबर है। दो सवाल ही हुए अब तक, जो लेट आया घबराइए मत। तीसरा सवाल थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, फ्रैक्शन के ऊपर है। चलो 40 सेकंड, शाबाश। लाइक करो, लाइक करो, वीडियो को लाइक करो। 40 सेकंड्स, अच्छा सवाल है। एक से डेढ़ घंटा आपको मजा आ जाएगा ना सेशन में। 40 सेकंड मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए। Question is not very tough, बस ठीक है। क्लर्क का ही क्वेश्चन है। देखिए न्यूमरेटर जो है वो आपने 30 बढ़ा दिया तो डेनोमिनेटर आपने इतना घटा दिया, तो फ्रैक्शन बिकम्स चार बाई सात। देखो कोई भी फ्रैक्शन किस फॉर्म में होता है, एन अपॉन डी। तो बोल रहा है कि न्यूमरेटर बढ़ाया 30, तो न्यूमरेटर हो गया 130, सीधी बात है। अगर न्यूमरेटर को 30 बढ़ाया तो पहले 100 होगा, अब 130 हो गया। डेनोमिनेटर डिमिनिश हो गया 16, 16 डिमिनिश हो गया तो 84 हो गया, and this is equal to चार बटे सात। कमेंट फास्ट, एक स्टेप में था ना था। अब सोल्व करो, सात से काटा, सात एकम सात, सात दूनी चौदह। अब क्या करो, अगेन टू से काटना चाहो तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, दो पंजे दस, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो एन अपॉन डी, तो ये इधर चला जाएगा, दैट विल बिकम चौबीस, ये इधर आ जाएगा पैंसठ। हाउस दैट, चौबीस बाई पैंसठ, दिस इज माई आंसर। जितने सवाल मैं करा रहा हूं उनके नोट्स बना के रखना, एग्जाम में पक्का आएंगे। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, एग्जाम में पक्का सवाल पूछे जाएंगे। एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा सर, हाँ या ना बोलो? अरे बोलो बन जाएगा सर, बन जाएगा, ठीक है। चलिए एक और सवाल की तरफ मैं लेके चलता हूं। अब ये सवाल काफी इंटरेस्टिंग है, बहुत मजा आने वाला है। इस तरह के सवाल के लिए मैं आपको मेंटली प्रिपेयर कराना चाहता हूं जो अब आपकी स्क्रीन के ऊपर है। आ जाओ एक मिनट, वीडियोस को दबा के शेयर नहीं कर रहे हैं तुम लोग, है ना? मैं देख पा रहा हूं अभी लोग वीडियोस को दबा के शेयर नहीं कर रहे हैं। जल्दी से शेयर करो फटाफट से, दबा के शेयर नहीं कर रहे हैं अभी लोग।
बी ऑप्शन। अरे आ जाओ। सवाल इस तरह के काफी अच्छे सवाल है। और देखो एक चीज और ध्यान रखना कि शॉर्टकट के पीछे ज्यादा भागना नहीं है कि शॉर्टकट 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 से कुछ होता नहीं सर, है ना। शॉर्टकट क्या होता है कि आपके लिए एक ऐसी मक्खी है जो अगर चिपक गई तो बस परेशान करके ही मानेगी। आ जाओ, कह रहा है कि कपेस, देखो पहले आप ना सवाल का मतलब समझने की कोशिश करो कि कहना क्या चाह रहा है। एक कंटेनर की क्षमता 60 लीटर, एक कंटेनर है इसकी क्षमता 60 लीटर है, ठीक है सर। आगे चलते हैं, पहले पूरा पढ़ के समझते हैं। कंटेनर में 40% दूध का मिश्रण प्राप्त करने के लिए इस कंटेनर में मुझे 40% दूध चाहिए, ठीक है, 40% दूध चाहिए। तो 40% का कंटेनर में 40 दूध का मिश्रण प्राप्त करने के लिए 60% दूध के 20 लीटर में 25% दूध की कितनी मात्रा मिलाएँ। मतलब थोड़ा प्रैक्टिकली समझाता हूं। ये एक कंटेनर है, ठीक है, इसकी कैपेसिटी है 60 लीटर। तो बोल रहा है कि इसमें कितना दूध और मिलाऊं, और वो पूछ क्या रहा है, देखो ध्यान समझना कि how much quantity of 25% milk be mix, जो दूध आप मिला रहे हो तो उसका कितना भाग, 25% of milk be mixed with 20 litre of 60% milk to get a mixture of 40% milk in the container. आ जाओ, पहले तो एक बार मैं कमेंट देख लूं, आंसर्स क्या चल रहे हैं। एलिगेशन तरीके दो सारे, पहला तरीका एलिगेशन, एलिगेशन में क्या कहा आपने पहला, दूसरा कि भाई पहले वाले में मिल्क कितना है, 25% मिल्क है पहले वाले में, ठीक है, एक कंटेनर से 25% है, उसको मिक्स करना है 20 लीटर ऑफ, इस वाले में क्या है 60% है, इसमें 20 लीटर है, to get a mixture of 40%, इन दोनों को मिला के जो मिला मेरे को वो कितना मिला 40%। ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि पहले वाले में 25% लिखा ना हाउ मच क्वांटिटी, इस वाले में 60, इसमें 40, एलिगेशन लगाए, ये 20 हो गया, 15 हो गया। तो आपने रेशियो बनाना है, तो आपने कहा 20 से 5 से काट लो 4 बार, 5 से काट लो 3 बार, हाँ या ना बोलो, पांचों को 20, 5 दिया 15। यहां तक की बात क्लियर है, एक बार हाँ या ना बोलो। सर समझ में नहीं आया, क्या समझ नहीं आया बेटा बताओ, मैं उस चीज को रिपीट करूंगा 2-3 बार, फिर फिर बेसिक भी बता दूंगा, चिंता मत करो। पहले इतना बताओ, इतना क्लियर है कि नहीं है, फिर मैं आगे चलूं। हरी अप फास्ट, जल्दी से बताओ, यहां तक क्लियर है? कमेंट सेक्शन जिंदाबाद कहाँ रह गया? कमेंट भी देख रहा हूं मैं बच्चों के बराबर ना, फिर बेसिक से ही बताऊंगा।
हम्म? नहीं क्लियर है? फिर से देखो। हाँ सर बेसिक से करवाइए, पहले ये समझ लो। तो हमारे पास क्या आया कि चार और तीन का रेशियो है। अब क्या कह रहा है कि एक बर्तन है हमारे पास साठ लीटर का, तो मुझे निकालना क्या है इसमें कि how much quantity of पच्चीस परसेंट मिल्क, तो इसकी मैं कितनी क्वांटिटी ऐड करूं। चलो पहले बेसिक से करवाता हूं, फिर थोड़ा और रिदम बन पाएगा। एलिगेशन तो लगता है मुझे ऐसे समझ में आएगा, बेसिक से समझा। आओ पहले बेसिक से ही समझा देता हूँ, क्वेश्चन नहीं समझ आया, ठीक है। एलिगेशन से आओ पहले बेसिक समझा देता हूँ कि एक बर्तन है हमारे पास जिसमें साठ लीटर है, ये एक बर्तन है जिसमें हमारे पास क्या है, साठ लीटर है, ध्यान देना। और क्या पूछ रहा है वो कि how much quantity of पच्चीस परसेंट मिल्क। तो अगर मैं आपसे कहूं कि साठ लीटर है इसमें, ठीक है, और एक दूसरा बर्तन है उसमें मान लो आपके पास कुछ है हंड्रेड एक्स, उसका पच्चीस परसेंट मिल्क कितना हो जाएगा, पच्चीस एक्स। उसको मिक्स करना है किसके साथ, इसको मिक्स करना है इसके साथ बीस लीटर ऑफ साठ परसेंट मिल्क, बीस परसेंट यानी कि बारह लीटर। एक दूसरा है हमारे पास, उसमें क्या है, be mixed with बीस लीटर ऑफ साठ percent milk to get a mixture of forty percent. यानी यहां पर जो है मिक्सचर में दूध कितना होना चाहिए, फोर्टी परसेंट, चौबीस। अब क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? यहां पर मैंने क्या बोला कि बर्तन है इसमें कुछ है, हमें नहीं पता कितना है। हमने कहा कि ये कंटेनर है साठ लीटर, इसका चालीस परसेंट चौबीस होना चाहिए। कब? इस वाले का जो पच्चीस परसेंट है पच्चीस एक्स, ये मैं मिला रहा हूं, और ये मिलाने के बाद मुझे क्या मिल रहा है, सिक्सटी परसेंट, कितना मिल रहा है, forty percent milk in the container, that is equal to चौबीस। How's that? Comment fast. तो आप सीधा सीधा क्या बोलोगे, पच्चीस एक्स बराबर बारह, तो ये पूरा सौ एक्स बराबर कितना है? बेसिक समझ आया? पहले बेसिक, पहले बेसिक पे मैंने कहा बेसिक, अब भी समझ नहीं आया। फिर से मैंने कहा कि यार ये एक बर्तन है, इसमें साठ लीटर है, ये एक दूसरा बर्तन है उसमें सौ है, तो इसमें दूध जो है वो पच्चीस परसेंट है, यानी पच्चीस एक्स है। इस पच्चीस एक्स में कितना मिलाऊं, बीस लीटर ऑफ साठ परसेंट, बीस लीटर ऑफ साठ परसेंट कितना हो गया बेटा, बारह। इस पच्चीस एक्स में बारह मिलाया तो इसका चालीस परसेंट यानी चौबीस। समझाने में मेरे को ना छींके आ गई, थम्स अप करो तो आंसर हो गया मेरा। लेकिन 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 क्या है ना कि एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता ही नहीं सर, फंस जाता है एग्जाम में। एलिगेशन छोड़ दो, तुम बेसिक ही समझो। नेक्स्ट, अच्छा सेम क्वेश्चन से बहुत मजा आएगा, बहुत मजा।
शेयर करो, शेयर करो, शेयर करो। अरे भाई शेयर कर लो यार, फिर एलिगेशन भी बता दूंगा। चलो चलो शेयर करो, बनाओ बनाओ शाबाश, बनाओ बनाओ शाबाश। सर एलिगेशन मुझे पता था तुम लोग फिर रोते रहो, पहले इस क्वेश्चन पे आ जाओ फिर एलिगेशन पे आऊंगा। अरे यार देखो मैं तुमसे एक बात बोलूंगा, रुक जाओ, इधर आओ बेटा, पता है सुनो इधर आओ, तुम लोग के साथ यही एक दिक्कत है, तुम लोग आर एन डी बहुत करना चाहते हो। एक बात बताओ, क्वेश्चन मैं पहले एलिगेशन से बता रहा था, फिर मुझे समझ में आया कि आधे लोगों को तो क्वेश्चन ही समझ नहीं आया, फिर मैंने क्वेश्चन समझाने में तीन मिनट ले लिए कि मैंने कहा कि ये साठ लीटर है, इसमें चालीस परसेंट कब होगा, चौबीस, तो इस चौबीस को बनाने के लिए इसमें कितना ऐड करूं और इसका भी कितना लेना है मुझे, केवल पच्चीस परसेंट लेना है, तो इसके पच्चीस परसेंट को पच्चीस एक्स लिया, उसमें कितना मिलाना है, बीस लीटर का साठ परसेंट यानी बारह मिलाना है, तो पच्चीस एक्स में बारह मिला है तो चौबीस हुआ। अब फिर आपके साथ दिक्कत क्या होती है कि मैं सर एलिगेशन भी बताऊं, बेटा एग्जाम में कंफ्यूज ज्यादा रहोगे, एक चीज के पीछे भागो। चलो नेक्स्ट इस वाले पे आओ। अब देखो इस वाले को भी मैं बेसिक से काम करूंगा आपके साथ ना। आओ, एक्स लीटर का मिक्सचर है जिसमें बीस परसेंट लाइम वाटर है। देखो अब सुनो, एक्स लीटर का मिक्सचर जिसमें बीस परसेंट लाइम वाटर है और बाकी क्या है, एसिड है, ठीक है छोड़ दो। पांच लीटर एसिड को क्या किया, मिक्स किया गया, तो percentage of lime water becomes इतना। अब देखो फिर वही चीज है, सवाल को पढ़ के उसका मतलब, इसको थोड़ी देर के लिए मान लो कि एक्स लीटर है, ठीक है सर, इसमें क्या है बीस परसेंट, एक्स ना मान के इसको सौ एक्स मान लो, चलो कोई दिक्कत तो नहीं है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसमें लाइम कितना हो जाएगा ट्वेंटी एक्स और एसिड कितना हो जाएगा, हाँ या ना, जल्दी से बताओ। अब बोल रहे हैं कि पांच litre of acid is mixed, lime कितना है बीस एक्स, एसिड कितना है अस्सी एक्स, कितना मिला दिया पांच, तो then percentage of lime water, अब परसेंटेज ऑफ लाइम वाटर कितना हो गया वन बाई सिक्स, मतलब पूरा मिक्सचर अगर छह है तो लाइम उसमें कितना हो जाएगा एक और ये हो जाएगा पांच। ये वाली थ्योरी अगर समझ आ गई हो तो शायद नाइन्टी परसेंट काम हो गया क्लियर। फिर से मैंने कहा जो एक्स तुमने कहा वो मैंने बड़ा सौ एक्स कि लाइम जो है वो बीस एक्स है, एसिड जो है वो अस्सी एक्स है, एसिड में पांच और मिला दिया तो भाई साहब percentage lime water new mixture becomes इतना परसेंट, तो इसका मतलब वन बाई छह, तो छह अगर मिक्सचर है तो एक लाइम है तो पांच एसिड होगा। सॉल्व किया बीस पंजे सौ एक्स, बेसिक देखो, मैं आपको सच बताऊं ईमानदारी से आज पढ़ रहा हूं, दस दिन बाद एग्जाम में ये क्लिक करेगा बेटा। बेसिक बीस एक्स की वैल्यू आ गई पांच, तो हंड्रेड एक्स कितना हो जाएगा पच्चीस। देखो आज दस दिन बचे हुए, मैं वो चीज आपके साथ करना चाहता हूं जो आप एग्जाम में क्लिक कर पाओ, ये क्लिक कर पाओगे। अब आपको सर इसमें एलिगेशन भी लगा दो, इसमें वो भी लगा दो, वो क्लिकेबल नहीं हो पाती एक्चुअल में चीजें कि किसको कितना रखना है। ठीक है, डन, मजा आ रहा है। मैं कमेंट बिल्कुल नहीं देख रहा हूं, एक आधे कमेंट देख रहा हूं मैं बस, और कुछ नहीं। टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ा दूंगा, चिंता मत करो। क्वेश्चन नंबर छठा, लो अच्छा सवाल है, मतलब दिल खुश कर देगा यार ये सवाल भी। चलो भाई आ जाओ, शाबाश, आ जाओ आ जाओ भाई। मैं कमेंट बिल्कुल नहीं देख रहा हूं तुम लोगों के, मैं पहले ही कह रहा हूं। अभी पढ़ने पे फोकस कर लो, एग्जाम में वक्त नहीं बचा है। अब आप मुझसे कहने लगो कि सर ये सवाल हमसे नहीं बन रहा है, आ जाओ सर वन बाई पांच क्यों किया। आप, आप आराम से अपने घर में आर एन डी करते रहो, दस दिन बाद एग्जाम है, एग्जामिनर से ही पूछना। अब ये सवाल है देखो पीओ में आ सकता है, क्लर्क में तो नहीं आएगा, but this question can be come in PO. पहले पूरा पढ़ लेता हूं कि भाई दोनों की इनकम दे रखी है, प्रशांत और सुजात की इनकम चौबीस हजार है, तो प्रशांत जो है इतना खर्च करता है, ये इतना करता है, इनकम का रेशियो दे रखा है, दोनों की सेविंग बराबर है, तो डिफरेंस बिटवीन दियर एक्सपेंडिचर। सवाल बहुत प्यारा सवाल है, मतलब आपको ना मेरे सेशन में आके क्वालिटी भी फील हो रही होगी। आप चले जाओ मार्केट से उठा के देख लेना। चौबीस हजार है तो तीन पांच में बांट देता हूं। बेसिक्स में कह रहा हूं ना, काम आएंगे आपके। देखो जो क्लिकेबल है वो बेसिक अप्रोच है। आठ की वैल्यू एक बराबर तीन, इसकी सैलरी नौ हजार है, इसकी सैलरी, इतनी बात तो सबको समझ में आ गई होगी। एक बार कमेंट बॉक्स में हाँ या ना लिख लो, थम्स अप, कमेंट फास्ट। ठीक है, अब आपने क्या बोला मेरे दोस्त कि ये बंदा जो खर्च कर रहा है वो इतना खर्च कर रहा है, ठीक है सर, ये बंदा इतना खर्च कर रहा है। अब आपकी हालत खराब होने वाली कि सर ये कैसे करेंगे, तो हो ही नहीं पाएगा सॉल्व, इसके आगे तो सवाल ही शायद ना सॉल्व हो। सही बात है यार, क्या पता सॉल्व ना हो। सेविंग बराबर है, थोड़ा अगर फंडामेंटल्स पे काम किया है हमने तो हमने देखा है कि सेविंग जो होती है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर होती है, ये आपने देखा है सेविंग, है ना। तो मैं यहीं पे इसको क्लिक करने की कोशिश करता हूं कि सेविंग क्या होगी। देखो कि 9000 में से माइनस करो 9000 का इतना परसेंट, तो 9000 का इतना परसेंट, परसेंट दो जीरो काट देगा, 90 ब्रैकेट एक्स माइनस पांच, this must be equal to 15000 में से माइनस करना है, 15000 में से किया 150 एक्स प्लस पांच। ये अगर आपको समझ में आ गई इक्वेशन तो 90% काम डन। पीओ में आ सकता है सवाल, पूरी टेस्ट सीरीज लगा लेना, रॉन्ग है क्वेश्चन। अरे दादा हाँ पंकज गौतम बेटा, ऐसी जब जब जो चीज नहीं बनती उसको गलत बोलने में अच्छा होता है, नहीं बन रहा तो ये रॉन्ग कह दो, और क्या कर सकते हो, सही बात है। तो आपने क्या बोला कि ये 9000 रुपए कमा रहा है, 15 कमा रहा था, इसका इतना परसेंट। अब इसको सॉल्व करते हैं, 9000 माइनस नाइनटी एक्स माइनस फाइव, भाई पीओ में आ सकता है। अब देखो मैं तो कोशिश कर रहा हूं कि तुम्हारे साथ में कुछ अच्छे सवाल रखूं, तुमको अगर अच्छे क्वेश्चन पढ़ने तो तुम आए हो। माइनस एक सौ पचास एक्स प्लस फाइव, पहली प्रायोरिटी हमारी एक्स निकालने की होगी, जल्दी से निकाल लेते हैं। तो क्या करते हैं, उस वाले को यहां ले आते हैं, तो एक सौ पचास एक्स और पूरा ले आओ ना, पचास इंटू पांच सात सौ पचास माइनस ये नाइन्टी अंदर जाएगा, नौ पंचे पैंतालीस, साढ़े चार सौ, यहां जाएगा छह हजार। अब देखो 150 में से 90 गया, सिक्सटी एक्स है, सात और चार ग्यारह, बारह सौ, बारह सौ माइनस कर लो, छह हजार माइनस बारह सौ, ये हो गया अड़तालीस सौ डिवाइड बाई सिक्सटी, तो x की वैल्यू आ गई छह अस्सी आ गई मेरे हिसाब से। x की वैल्यू 80 आ गई, तो पूछ क्या रहा है, डिफरेंस बिटवीन देयर एक्सपेंडिचर। तो ये कितना खर्चा कर रहा है, 75% कर रहा है, और ये कर रहा है 85%। तो इसका 75% और इसका 85% जो आएगा उसका डिफरेंस। आपको क्वेश्चन मजा आएगा कि नहीं आया सर? नंबर्स को english में बोलूं ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूं कि the salary is 24,000, so 24,000 is the combined salary, the ratio is three ratio five, मैं डिस्ट्रीब्यूट कर दिया 9,000 15,000, इतना इतना वो क्या कर रहे हैं एक्सपेंडिचर, इसका इतना percent minus this is this is, ये चीज मैंने बनाई तो यहां से मेरा एक्स निकल गया। उसके बाद मैंने कहा ये 75% ये 85%, 85% 75, दोनों का निकाल के difference we will find out. So how is the जोश, मजा आया सर? सवाल में नहीं आया, पहले ही बताओ।
Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Sir 90 कैसा है? कौन सा 90 यार? देखो ना, आपने क्या कहा, इनकम में से एक्सपेंडिचर माइनस किया तो सेविंग आई ना, ये इनकम है इतना परसेंट, ये उसी का उतना परसेंट। क्यों कंफ्यूज हो रहे हो आप? देखो ये इधर जाएगा, ये पूरा पूरा मैंने कहा यहां गया, मल्टीप्लाई माइनस और ये पॉजिटिव, सॉल्व हो गया। ये इधर आएगा, ये ये पूरा पूरा मैंने इसको यहां फेंक दिया, पॉजिटिव में आ गया। सही है भाई, मजा आ गया। चलो आगे और नहीं, क्वेश्चन नंबर सातवां, अच्छा सवाल है, मजेदार सवाल है। कुछ सवाल तो ऐसे तुम बार बार भी इसको रिवीजन करोगे तो अच्छा ही फील होगा। चलो शाबाश, बनाओ बनाओ शाबाश। कमेंट भी देख लेता हूँ यार। भाई देखो मैं आपको फिर बता रहा हूँ, मेरा भी एक ही इंटेंशन है तुम लोगों के साथ में, एक मिनट रुक जाओ, कि मेरा भी मकसद यही था कि यार कुछ नए क्वेश्चंस की तरफ जाया जाए, कुछ नए सवालों की तरफ हम लोग बच्चों के साथ डिस्कशन करें और जिससे बच्चों को मजा आए। हाँ भाई, हुआ ये क्वेश्चन? नहीं हुआ। कितने लोगों का क्वेश्चन नहीं बना ये वाला, एक बार देख लेता हूँ मैं कमेंट बॉक्स में। ए आंसर काफी लोग कर रहे हैं। देखो सवाल क्या है कि three litre water is evaporated from an 18 litre of solution containing 12% salt, percentage of salt in the remaining mixture. देखो क्वेश्चन क्या है, आप कितना निकाल रहे हो? तीन लीटर निकाल रहे हो। किससे निकाल रहे हो? छह से निकाल रहे हो, है ना। अब मुझे पहले तो ये बताओ, अगर मैं आपसे बोलूं 18 लीटर में सॉल्ट कितना है, नमक, तो आप कहोगे सर केवल 12% है ना। भाई अगर मैं आपसे बोल रहा हूं कि 18 लीटर में नमक कितना है, तो नमक तो केवल 12% है। अब 12% मानी 18 इंटू बारह तो अट्ठारह का दस गुना एक सौ अस्सी, अठारह दो सौ सोलह, दो सौ सोलह अपॉन सौ। तो आपने कहा क्या ये वाली बात समझ आई? थम्स अप एक बार। अरे कुछ तो बोलो भाई, हाँ या ना बोलो। बहुत बेसिक सवाल है कि ये नमक है, ये आपका, आपके टूथपेस्ट में नमक है, जी हाँ। अब तीन लीटर पानी आपने निकाल दिया तो 18 में से तीन निकाल दिया तो नाउ मिक्सचर विल बिकम पंद्रह। नमक तो जो पहले था वो वही रहेगा, तो पंद्रह बचा। अब बोल रहा है अब नमक का प्रतिशत बताओ कितना होगा, दो पॉइंट सोलह कितना प्रतिशत है पंद्रह का, इंटू सौ, पॉइंट हटा दो जीरो दो जीरो दो जीरो, तीन सते इक्कीस, तीन दूनी छह, तीन से काट लो पांच बार, तो पांच से काटा सेवेंटी टू बाई पांच, तो कितना हो जाएगा? चलो कुछ ज्यादा हो रहा है क्या, एक बार चेक करो, ऑप्शन बड़े मिसमैच से हो रहे ना, है ना। एक मिनट रुक जाओ, अट्ठारह पर लीटर है बारह, अट्ठारह पर कैलकुलेशन देख लो सही किया, हाँ दो सौ सोलह सही किया है, तीन निकाल दिया पंद्रह बचा, तो बोल रहा है कि percentage of salt in the remaining, तो रिमेनिंग पंद्रह हुआ, तो दो सौ सोलह पंद्रह में ठीक है, परसेंटेज सही आ रहा ना, ठीक है। तो पांच ही कम पांच कितना हो गया बाईस, पांच चौको बीस, तो नन ऑफ दीज मेरे ख्याल से मेरा आंसर होना चाहिए भाई। थम्स अप करो एक बार। क्वेश्चंस में मजा आया कि नहीं आया, क्वालिटी है कि नहीं है सर? आप ईमानदारी से बोलो कि सर ये क्वेश्चन नहीं आ सकता, बताओ आ सकता है। दस दिन बचे हुए हैं आपके एग्जाम के लिए, और मैं आप इतनी रात को मैं बता रहा हूँ, मैंने दिन से खाना नहीं खाया इस चक्कर में, क्योंकि तो बाहर कुछ काम पड़ गया था, बताया था फोन आज क्लास भी नहीं थी हो पाई, फिर जाके तुरंत आठ बजे ही पहुंचा, फिर मैं तुरंत अभी खाना भी नहीं खाया, मैं तुरंत टी शर्ट चेंज करी, मैंने कहा चलो पहले क्लास लो, अभी जूते पहन के पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है। चलो मजा आ रहा है ना, बस वही है यार, तुम लोगों के लिए तो कुछ करने की है इच्छा कि आज के सेशन के बाद परसेंटेज से बच्चा घबराएगा नहीं। ये लो वही वापस से आ गया तुम्हारे लिए, इसको एलिगेशन से बता दूंगा, चलो लो इसको एलिगेशन से बता दूंगा, बट फिर वही बेसिक ही ज्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से भी। अभी ना एनर्जी सी भी नहीं आ, आ पा रही, कुछ शरीर के अंदर गया नहीं है दिन में से, तो एनर्जी भी नहीं आ रही यार। हिंदी में क्वेश्चन गलत है, अब ये हिंदी का यार झोल झाल देख लेता हूँ एक बार मैं, रुक जाओ। हिंदी में क्या है भाई? अच्छा एक लीटर पानी है, देख रहे हो। अरे यार कोई बात नहीं, गुस्सा मत करो, हमारे कंटेंट वाले आजकल थोड़ा सा ना क्या है कि वो परेशान है आजकल बेचारे।
अरे हो गया होगा गलती से यार, अब सॉरी बोल रहा हूँ, चलो ठीक है, चलो आ जाओ। अब बताओ एलिगेशन बताऊं बेसिक बताऊं, तुम जान खाओगे मेरी क्योंकि समय कम है, कंटेंट ज्यादा है। तो मैंने क्या कहा, पहले बेसिक, पहले बेसिक एलिगेशन, एलिगेशन बताता हूँ, या जो तुम कहोगे वो बता दूंगा। बोल रहे कि how many litre thirty percent alcohol है, पहला मिक्सचर है थर्टी परसेंट एल्कोहल है, दूसरा मिक्सचर है उसमें साठ परसेंट एल्कोहल है, दोनों को मिलाने से पचास परसेंट सॉल्यूशन बन गया। तो एलिगेशन से हमने ये फाइंड किया कि इनको किस रेशियो में मिलाया गया। एलिगेशन कहीं ना कहीं ये बताता है कि जब दो मिक्सचर को मिलाया जा रहा है तो उसे किस प्रोपोर्शनेट में मिलाया जा रहा है। एलिगेशन एक सिंपल प्रोसेस ये बताता है। तो ये तीस परसेंट, यहाँ साठ, यहाँ पचास, माइनस किया दस और ये बीस। तो आपने कहा कि इसको मिलाया जा रहा है एक रेशियो दो में, कि अगर इसका आप एक भाग ले रहे हो तो इसका दो भाग ले रहे हो, और दूसरे वाले का आप चालीस लीटर ले रहे हो तो दो बराबर चालीस है तो एक बराबर बीस है। ये इसका आंसर एलिगेशन से हो। लेकिन मैं आपको सच बताऊं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये मेरे को तो समझ में आता है, बट बेटा आप लोग ना इसके चक्कर में ना ही पड़े तो ज्यादा अच्छा है। क्यों नहीं क्लिक करेगा सर, लिख लेना एग्जाम में, एग्जाम में क्या क्लिक करेगा वो बताता हूं। सच में नहीं क्लिक करता यार, मैं आपको बता रहा हूं, मैं तो खुद टीचर हूं, मेरे को बहुत सारे क्वेश्चन लगते थे अरे यार इसको ऐसे नहीं ऐसे कर सकते थे, वो बाद में एहसास होता है। तो आ जाओ, how many litre of thirty percent alcohol, भाई पहला मिक्सचर है तो इसमें मान लो सौ लीटर है, कुछ भी मान लो, इसका एल्कोहल कितना है थर्टी एक्स। दूसरा मिक्सचर है, इसमें चालीस लीटर है, इसमें एल्कोहल कितना है सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट यानी चौबीस लीटर है। तो इन दोनों को मिला दिया आपने, लिखा है ना उसने हाउ मैनी, तो आपने बेसिक्स क्या लगाया कि भाई इसका तीस एक्स लिया, इसका चौबीस एक्स लिया, और दोनों को जब मिलाया, इन दोनों को भी, दोनों को मिलाने पे क्या हो गया, पूरा मिक्सचर फिफ्टी परसेंट हो गया। फिफ्टी परसेंट मतलब दोनों को मिला लो, हंड्रेड एक्स प्लस हाउस दैट। अब सॉल्व कर लो। बेसिक तरीका कभी आपको नुकसान नहीं देगा यार, हमेशा याद रखना। तो वन बाई टू यानी फिफ्टी एक्स और ये बीस, तो यहां ले आओ वहां फेंक दो, ट्वेंटी एक्स बराबर चार हो गया, तो हंड्रेड एक्स यानी हंड्रेड एक्स बराबर बीस हो गया। तो एक चीज आप मेरी हमेशा नोट कर लेना कि बेसिक थोड़ा दस सेकंड ज्यादा ले लेगा, बट एक्यूरेसी आएगी इसमें और समहाउ कॉन्फिडेंस भी इसमें ही आएगा। ठीक है दोस्त, मजा आ रहा है सर? अरे बता दो यार, एनर्जी नहीं आ रही है। कमेंट सेक्शन में तुम खेलते रहो, पढ़ना तुम्हें है नहीं। डन, क्लियर है सभी को? चलो क्वेश्चन नंबर नाइन, अच्छे सवाल है कि नहीं है? लो, थर्टी परसेंट का इंक्रीज हुआ तो तीन लेमन कम मिल रहे हैं इतने रुपए में। सेम वही क्वेश्चन आ गया, देखो जो भी पढ़ाया था।
विक्की तुम्हारा तरीका है कि तीन प्लस पांच एट के चौबीस, हाँ बहुत सही, देखो अच्छा अच्छा वेरी गुड बेटा। देखो मैं वही कह रहा था ना, समटाइम्स एक क्वेश्चन मैंने कराया था, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, सही सही कह रहा है एक बंदा, एक बंदे ने सही कमेंट बॉक्स का देखो एक फायदा तो मिलता है, यही वाला। देखो इस वाले क्वेश्चन में एक बच्चे ने बड़ा सही वो दिया है तरीका, अब देखते हैं, लेट्स ट्राई। एक्चुअल में विक्की देखो तुम्हारा तरीका जो है ना, मैं थोड़ा समझाता हूँ, इस वाले को कर सकते हैं ऐसा, लेट्स ट्राई। इस पर एक थॉट आया है सर, इतना लंबा ना जाके इसको एक शॉर्टकट में भी जा सकते हैं। देखो अगर मैं देखूं इनकम कितनी है इस बंदे की, इसकी इनकम है तीन रुपए, इसकी पांच रुपए, इनके एक्सपेंडिचर का रेशियो नहीं पता बेटा। अगर आपने कहा कि देखो सुनो, अगर आपने कहा दोनों के एक्सपेंडिचर बराबर है, मैंने कहा इसका एक्सपेंडिचर भी दो रुपए, इसका भी दो रुपए, ध्यान से सुनना, तो इनकी सेविंग, सॉरी सेविंग कह रहा हूं मैं, अगर दोनों की सेविंग दो है दो है, ध्यान से सुनो है ना। अब यहां पर बेटा क्या है देखो मैं बताता हूं, दो दो तो ये एक रुपए खर्च कर रहा है, ये चार रुपए खर्च कर रहा है, हाँ या ना बोलो, सॉरी चार क्यों, तीन रुपए खर्च कर रहा है, दोनों की सेविंग। तो जरूरी नहीं कि दो दो, एक एक भी हो सकता है ना, आधा आधा भी हो सकता है, क्योंकि यहां पर केवल बेटा जो गिवन है ना वो केवल एक का रेशियो गिवन है। किसने पूछा था ये सवाल, कौन था, जो भी था वो बच्चा, वापस से बता रहा हूं कि आपने बोला कि सर मैं तीन पांच कर दे रहा हूं कि दो रुपए इसकी सेविंग, दो रुपए इसकी सेविंग, तो मैं सीधा कर सकता हूं कि तीन और पांच आठ की वैल्यू चौबीस के, एक बराबर तीन के, तो तीन के नौ के आंसर छह के हो गया। मैं मान रहा हूं कि तुक्के में आंसर छह के हो सकता है, तुक्के में हो सकता है, बट ऑथेंटिकली सही नहीं है ना वो। वो तो आपने दो दो पे कंडीशन बन रही है, आपने किसने बोला कि दो दो खर्च कर रहे हैं, सेविंग इक्वल बोला है ना, तो सेविंग तो जरूरी थोड़ा है कि दो दो हो, ऐसा भी हो सकता है कि एक एक रुपए बचा रहे हो तो ये दो रुपए खर्च कर रहा है, ये चार रुपए खर्च कर रहा है। अब, अब उस केस में क्या हो गया कि पांच और तीन आठ बराबर चौबीस, एक बराबर तीन, तो तीन तो दो बराबर छह के, चार बराबर बारह के, तब भी छह के आंसर आ रहा, मतलब इस तरीके से कर सकते हैं वैसे, क्योंकि रेशियो तो सेम ही बन रहा है, है ना। तो ये तरीका भी मतलब हो सकता है मेरे हिसाब से बेस्ट, क्योंकि आंसर छह हजार हमें मिल रहा है, तो एक बार ट्राई कर लेना, क्योंकि एक एक आधा आधा लूंगा तो भी शायद मेरे ख्याल से प्रोपोर्शनेट एक्चुअल में क्या है ना, ये वाला प्रोपोर्शनेट बराबर ही चल रहा है वन वन, तो वन वन लो चाहे टू टू लो चाहे आधा आधा लो, तो गुड मेथड जिसने भी रिकमेंड किया है वेरी गुड। तो सेविंग का रेशियो वन रेशियो वन हो गया, तो ये दो चार भी करोगे तो भी आपका आंसर छह के ही आएगा। अच्छा तरीका है, इस पचड़े से हम फ्री हो गए इस वाले से, है ना, क्योंकि डिफरेंस तो सेम ही है, तो डिफरेंस सेम है तो ये रेशियो आपको गिवन है, ये आपको गिवन है, ये आ ही जाएगा, वो आपका उतना एक्स निकालने का बर्डन कम हो जाएगा। अगर क्वेश्चन में पूछता कि find the value of x, तो आपको फिर वो, वो भी करने की जरूरत नहीं, फिर आप फिर मतलब फिर आप थोड़ा सा आपको ये लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलो आ जाओ, कहां तक हो गए हमारे क्वेश्चन, ये वाला।
देखो तीस परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ, तीस परसेंट तीन बाई दस, तो प्राइस कितना था पहले दस था, अब तीन बढ़ गया तेरह हो गया, तो कंजप्शन फिर से कंजप्शन तेरह रुपये था और ये दस हो गया, कितना कम हुआ तीन, तीन बराबर तीन लेमन, एक बराबर एक, तेरह बराबर यहाँ पे तेरह लेमन खरीद रहा हूं मैं पहले, कितने रुपए में सेवन पॉइंट एट जीरो हो गया, तेरह लेमन खरीद रहा हूं इतने रुपए, तो एक लेमन कितने का हुआ पॉइंट सिक्स का हुआ, तो बारह लेमन कितने के हो जाएंगे बारह चंग बहत्तर, रेट ऑफ लेमन पर दर्जन। तो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ समझो एक बार, हाँ या ना बोलो, थम्स अप एक बार जल्दी से बोलो, मजा आया कि नहीं आया, एक बार थम्स अप करते रहो सर प्लीज, एक बार जितने लोग यहाँ पे देख रहे हैं सेशन को कि सर ये वाला कॉन्सेप्ट समझ आया ना कि दस से तेरह हो गया तो कंजप्शन तेरह था फिर दस हो गया, कंजप्शन भी कम हो गया ना, तो तीन बराबर तीन, एक बराबर एक लेमन, तो पहले कितने लेमन खरीद रहा हूं तेरह, तेरह लेमन किसके बराबर है इसके बराबर है, तो एक lemon point six thirteen six बारह lemon seven point two, got it. क्या पूछ रहा है प्रेजेंट रेट पूछ रहा है वो, तो प्रेजेंट रेट ये रही, ये वाली प्रेजेंट रेट है, कौन सी वाली ये वाली सर, ये रहा प्रेजेंट प्राइस। तो न्यू प्राइस कितना है सेवन पॉइंट टू है, थर्टी परसेंट बढ़ गया, तो आप नया प्राइस ये रहा, नया प्राइस भी निकाल सकते हो। ये तो हमने पुराना प्राइस लिया ना, अब नया प्राइस भी निकाल सकते हो। देखो कैसे, आप तेरह लेमन खरीद रहे हो, यहाँ पे आप दस लेमन खरीद रहे हो, तो दस लेमन खरीद रहे हो कितने रुपए के सेवन पॉइंट एट रुपीज के, सही है भाई, हाउस दैट. और इनटू आपको कितने चाहिए बारह चाहिए, पॉइंट हटा जीरो जीरो, बारह आठ छियानवे, एट्टी फोर और नाइन पॉइंट थ्री सिक्स, ये रहा, डन। सर आज क्वेश्चन हाई लेवल है भाई, वंशिका नहीं हाई लेवल है, गलत बात कर रहे हो। ये क्वेश्चन वो है जो आप सोचने पे मजबूर कर रहे हैं बस, और कुछ नहीं। We are not habitual of this type of questions, क्योंकि हमने इस तरह के क्वेश्चन ना तो मॉक में किए, गलती से आ जाए। देखो मैंने एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं लिया जो आपकी रेंज से बाहर हो। हाँ मैंने क्या किया, आज क्वेश्चन को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया है कि वो देखने में टफ लग रहा है। जैसे ये वाला क्वेश्चन भी मैंने नया प्राइस पूछ लिया, we are habitual of original price, तो मैंने नया पूछ लिया। मैंने कहा तीन बराबर तीन, एक बराबर तेरह, तेरह मतलब नए लेमन कितने खरीदे, दस खरीदे, दस खरीदे कितने रुपए में, तो बारह लेमन कितने के हो गए, इतने रुपए के। आ जाओ नेक्स्ट, जल्दी से आ जाओ। आज खाना तब तक नहीं खाएंगे जब तक क्वेश्चंस डिस्कस नहीं होंगे। अब ये देखो, ये वाला क्वेश्चन है, देखो मजेदार क्वेश्चन है, दिल को छू देगा आपके सवाल। कहां गया? अब आप इसको हाई लेवल का नाम दोगे, मुझे पता है। चलो टाइमर छोड़ दो, ऐसी करो, चलो मुझे पता है आप इसको हाई लेवल का नाम दोगे, लेकिन जब कराऊंगा तो मजा आएगा।
मुझे पता आप इसको हाई लेवल का इनाम दोगे पक्का। आ जाओ, छोड़ो, मैं करा देता हूँ। डन। देखो जितने लोग हाई लेवल कहेंगे, मुझे पता है हाई लेवल ही कहोगे। आपने वेन डायग्राम पढ़ा है सर, पढ़ा है वेन डायग्राम, मुझसे तो पढ़ा ही होगा, नहीं पढ़ा हो तो प्लस पे। बोल रहा है कि कुछ बच्चे, इतने बच्चे पास हुए maths में, आप वही काम करो ना जो पहले करते थे, आप क्यों इतना दिमाग लगा रहे हो। देखो ये मैथ में पास हुए, फेल हुए, सॉरी ये साइंस में फेल हुए। तो मैथ में फेल होने वाले बच्चे पूरे मैथ में कितने फेल हुए? पूरा मैथ का मतलब क्या होगा, ये पूरा मैथ तो हुआ ना, ये पूरा गोला मैथ है। और बोल रहा है अट्ठाईस परसेंट दोनों में, अट्ठाईस अगर दोनों में फेल हुए तो यहां कितने फेल हुए? ए प्लस सिक्स माइनस कर दो, ए प्लस सिक्स माइनस अट्ठाईस तो जाएगा ए माइनस बाईस। हाँ या ना बोलो, ये समझ आया? ए माइनस बाईस। बेटा ये पूरा जो है ना, ये पूरा ये ए प्लस छह है और ये अट्ठाईस है, तो ये माइनस करना पड़ेगा। देखो ए प्लस छह माइनस अट्ठाईस। सिमिलरली ये ए माइनस आठ है, तो मैंने कहा ए माइनस आठ में से अट्ठाईस घटा दो, ए माइनस छत्तीस। बेटा हाँ या ना बोलो, ये बच्चे समझ आ गया। ये सारे के सारे बच्चे जो हैं वो फेल होने वाले बच्चे इन टर्म्स ऑफ ए। और percentage of student who passed in both subject was पचास, पचास परसेंट पास हुए तो पचासी फेल हुए होंगे, तो सारे बच्चे फेल हुए पचास percent. This is equal to, अच्छा क्वेश्चन था, ए ए टू ए है ना, जोड़ लो सबको, तो ए और ए टू ए, अट्ठाईस में से बाईस गया, छह माइनस तीस हो जाएगा, that will be equal to fifty, two A is equal to eighty, A is equal to forty. Sir मैंने कहा ना आपसे, मैं आज सवाल टफ लेके नहीं आया हूं, मैं बस आज क्वेश्चन को इस तरीके से प्रेजेंट करना चाह रहा हूं कि if you are preparing for bank exam so be ready for any changes. ये एसएससी की बात नहीं हो रही है कि क्वेश्चन वही है तो वही पूछेगा, वो वेन डायग्राम ऐसे भी तो पूछ सकता है यार। अब वो अलग बात है कि आपने नहीं पढ़ा है, आपने वही पढ़ा है कि ये बीस परसेंट, तीस परसेंट, ये इतना, आपने एक फॉर्म में आज तक नहीं पढ़ा होगा, मैं लिख के दे रहा हूं, नहीं पढ़ा होगा आपने। एक क्लास में मैंने पढ़ाया था परसेंटेज ऐसा, शायद मुझे याद है, ठीक। ये अब एक बच्चा बोल रहा पीओ लेवल कराऊं, अरे इसके माथे पे पीओ लिखने से ये पीओ का नहीं हो जाएगा, कंसेप्ट पे फोकस करो। आ जाओ नेक्स्ट, शेयर करो, मजा नहीं आ रहा है देखो मुझे, पॉपुलेशन पे सवाल है। तुम लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, सच में तुम लोगों को शर्म नहीं आ रही कि यार सर इतनी मेहनत कर रहे हैं, एक बार भी हम शेयर नहीं कर रहे हैं ना। अगला बंदा कंटेंट लेके आ रहा है, पढ़ा रहा है, क्लास साढ़े नौ तक चलेगी, मैं तब भी पढ़ाऊंगा, डोंट वरी। अब तुम मुझे पता है लाई थोड़ी ना करोगे, तुम्हारे पूरे मार्केट में देख लो, इतने तुम्हें इतने अच्छे क्वेश्चंस तुम्हें मिल जाए तो बताना। एक काम और करना, पूरे मार्केट में घूम के आना, चलो ठीक है, तो मैं इस क्लास के बाद फ्रीडम दे दूंगा, अभी आधे घंटे और पढ़ा रहा हूं, पूरे बीस क्वेश्चन कंप्लीट कर लो, फिर घूमना पूरे मार्केट घूमना और फिर देखना, फिर आप मुझसे मिलना। बोल रहा है कि पांच बाई नाइन जनसंख्या फीमेल है और चालीस परसेंट फीमेल का मैरिड है, तो बताइए अनमेरिड मेल कितने। अरे वाह, सवाल देखो, मान लो कि नौ सौ लोग हैं, परसेंटेज का सवाल है, तो पांच सौ लोग औरत हैं, तो चार सौ आदमी हुए। अब देखो आदमी सारी शादी किससे करेगा? अब तो खैर आदमी आदमी भी कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, बट हम यहां पर ऐसा मानेंगे कि आदमी औरत से ही शादी करेगा, ठीक है। तो चालीस परसेंट औरतों ने शादी कर ली, फोर्टी परसेंट औरतों ने शादी कर ली, तो औरतें कितनी शादी कर रही हैं? दो सौ औरतों ने शादी करी। अब ये दो सौ औरतें शादी किससे करेंगी? आदमी से करेंगी कि भाई आदमी की शादी औरत से, तो दो सौ आदमी शादी कर दे, तो कितने आदमियों ने शादी नहीं करी? दो सौ ने नहीं करी। तो percentage of unmarried male in the total population, तो दो सौ आदमी क्या है? अनमेरिड है, पूरी जनसंख्या नौ सौ में से। बताओ भाई, बताओ। अब तुम कहोगे सर नहीं आएगा एग्जाम में, तो अरे बिल्कुल आ सकता है, लेकिन तुम तो शेयर करोगे नहीं ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारहवां। लो एक और सवाल तुम्हारे लिए, अच्छा सवाल है, चलो शाबाश, आ जाओ बेटा, शेयर करो, दबा के शेयर करते रहो, शेयर करते रहो, शेयर करते रहो, बना बना बनाओ।
थोड़ा सा कैलकुलेशन है और मैं आपको बताता हूं इस कैलकुलेशन को मैं आसान कर सकता हूं। 36,800 को ऐसा नंबर देके बहुत नॉर्मल, मैं आपको इसको इजी भी कर दूंगा, डोंट वरी। चलो एक काम करते हैं, इसको इजी बना देते हैं। तुम लोग कहोगे सर कैलकुलेशन बड़ी टफ जा रही है, आ जाओ। मान लो ये नंबर ऐसा होता, इस नंबर को मैं बहुत आसान कर देता हूँ, ठीक है, तब तो ये क्वेश्चन ईजी हो जाएगा। देखो इसको भी तो ये खैर मैंने 36,800 दिया ताकि आप थोड़ा काम कैलकुलेशन पे भी करें, बट अगर यही काम मान लो मैं कुछ ऐसा कर देता, कैसे देखो कि मुकुंद ने क्या किया, 30% खर्चा किया फूड पे, मान लो मेरी इनकम 100 रुपए थी, थोड़ा आसान कर देते ना, क्यों इतना ईजी रखना। तो 100 में से मेरी 30 रुपए इनकम कहाँ चली गई, मैंने फूड में खर्च कर ली, तो मेरी कितनी पैसे बची, 70 बची। जो बची उसका 40% मैंने क्या किया, कन्वेनेंस एंड क्लोथ में, तो 40% यानी इसका 28 रुपए मैंने खर्च कर दिया, ठीक है, तो कितना बचा, 42 रुपए बचा। जो बचा उसका मैंने 50% क्या किया, सेव कर दिया, मैंने 21 रुपए मैंने सेव कर दिया। सीधी बात है। तो सवाल पूछ रहा है कि अगर मेरी मंथली सैलरी ये है तो बताइए मैं कितना सेव कर रहा हूँ। तो सीधी बात है यार, 100 बराबर 36,800, एक बराबर 368, सेव कितना कर रहा हूँ, 21 बराबर। अब आप कहाँ फंसे, कैलकुलेशन में तो फंसे, नहीं तो फंसे। सपोज करो ये 36,800 ना करके मैं इसको 36,000 कर देता, लो भाई 36,000 कर लो, तब शायद आपके लिए आसान होती। तो ये जरूर याद रखना कि किसी भी पेपर को टफ और इजी बनाने के अधिकार आप ही के पास है। कैसे, आपकी अप्रोच या फिर क्वेश्चन में जो गिवन है कंडीशंस। अगर वो 36,000 करता तो क्वेश्चन नॉर्मल था, लेकिन अब यहाँ थोड़ा टाइम लगेगा कि लास्ट में 8 आएगा, तो ये सारे ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन रखना पड़ेगा, इकतीस तीन तिरसठ सौ, इकतीस छः एस कर, करना पड़ेगा वो। तो अगर मान लो ये 3,000 होता, सपोज करो, लो और आसान कर दो, ये होता 30,000, 30,000 होता तो कितना इजी हो जाता कि 300, तो इक्कीस तीन तिरसठ सिक्सटी थ्री हंड्रेड आंसर। हाँ या ना? मेरा कंसेप्ट समझ आ रहा है सर? ठीक है, चलो एक और आओ, एक और, एक और जल्दी से आ जाओ, शाबाश बेटा आ जाओ। हाँ ये वाला सवाल भी क्वेश्चन नंबर 13, सारे रिवाइज करा दूंगा, चिंता मत करो, हर चीज रिवाइज करा दूंगा, मेरे ऊपर छोड़ दो तुम। चलो चलो शाबाश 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 करो, शाबाश।
नहीं हुआ, इजी है यार ये तो। अच्छा एक मिनट इक्कीस सेकंड, सवाल क्या कह रहा है, बोल रहा है कि लंबाई रेक्टेंगल की इतनी बढ़ा दी और चौड़ाई उसकी इतनी घटा दी, तो एरिया में क्या चेंज आएगा। देखो इसका मतलब होता है थ्री बाई आठ, इसका मतलब टू बाई फाइव, तो लंबाई और चौड़ाई कैसे कर, कैसे करना चाहोगे, तो लंबाई पहले उसकी थी आठ, चौड़ाई पहले थी पाँच, तो मल्टीप्लाई किया, पहले एरिया जो था वो हो गया चालीस। अब लंबाई जो है उसकी तीन बढ़ा दी ग्यारह, चौड़ाई उसकी दो घटा दी, पांच में से दो गया तीन कर दी, तो एरिया कितना हो गया थर्टी थ्री। हाँ या ना बोलो। आठ लंबाई है और आपने क्या किया तीन बढ़ा दी ग्यारह हो गई, चौड़ाई पांच है और आपने दो कम कर दी, तो एरिया में क्या चेंज हुआ, सात कम हो गया चालीस पे, तो बीस से पांच, बीस से दो, साढ़े सत्रह परसेंट का चेंज हुआ। चेंज क्या हुआ, डिक्रीज हुआ है। डन। चलो नेक्स्ट, हाँ, इलेक्शन। इलेक्शन आप जानते ही हो कि एक सवाल इलेक्शन का कैसे छोड़ सकते हैं ना, सारे टॉपिक को रिवाइज कर रहे हैं तो इलेक्शन को कैसे छोड़ सकते हैं। बनाओ बनाओ, शाबाश मेरे शेरों, तुम लोग के अंदर पोटेंशियल है सवालों करने का। अब ये मत कहना सिर्फ टफ है, इसका इजी वर्जन भी दे दूंगा।
चलो आ जाओ, थोड़ा सा लेंथी है क्योंकि कैलकुलेशन देखो नंबर्स मैंने आपको फिर वही बोली थी कि अगर कैलकुलेशन देखो सपोज करो क्या है ना, यहाँ पर ये नाइन टू सिक्स वन करके थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर रहा है। चलो मैं आपको इसी के एक, एक, एक इजी सवाल देता हूँ पहले, रुक जाओ, इसी का मैं आपको एक इजी सवाल देता हूँ, रुक जाओ, क्वेश्चन नंबर बीस था वो, एक मिनट रुको, मैं आपको इसी का एक इजी सवाल देता हूँ, रुक जाओ, इसी का मैं एक इजी सवाल देता हूँ पहले, रुको, है ना, थोड़ा सा आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। ये देखिए, इसी का मैंने पहले एक इजी सवाल दिया, क्वेश्चन नंबर बीस है। तो इसमें क्या पूछ रहा है वो देखो कि आठ percent of the voter in an election did not cast their vote. तो आप इसी को करते हैं, मान लो हमारे पास सौ वोट थे तो आठ परसेंट लोगों ने वोट नहीं दिया, तो कितने लोगों ने वोट दिया बेटा, नाइन्टी टू लोगों ने वोट दिया, ठीक है सर। उसके बाद क्या हुआ, दो लोग थे, विनर को मिल रहा है forty eight percent of this, तो विनर को कितना मिला, अड़तालीस मिला, तो लूजर को कितना मिलेगा, चवालीस। तो ये इससे कितने से जीत गया, फोर परसेंट। फोर परसेंट की वैल्यू ये देखो, क्वेश्चन ये नॉर्मल लेवल का था जो क्लर्क में आएगा, एक परसेंट की वैल्यू ग्यारह सौ, ये क्लरिकल का है। देखो फिर से कि सौ वोट थे, आठ लोगों ने वोट दिया ही नहीं, नाइन्टी टू ने दिया, तो दिस इज कॉल्ड, जो देने वाले होते हैं उसको बोलते हैं वोट कास्ट। अगर आपने बेसिक पढ़ा है तो वोट कास्ट, जो वोट कास्ट किए गए, वोट कास्ट नाइन्टी टू है। अब क्या कह रहा है कि विनर को फोर्टी एट परसेंट मिल रहा है किसका, टोटल वोट्स का, तो इसका फोर्टी एट परसेंट मिला, इसमें से घटा दिया फोर्टी फोर, कितने से जीत गया, चार, एक बराबर ग्यारह सौ, टोटल नंबर ऑफ वोट्स ये है देखो, है ना। ये इसका इजी वर्जन था। अब इस वाले को फिर से आते हैं, कहाँ गया वो क्वेश्चन, कहाँ गया, ये रहा, इस वाले को देखो, वो वाला क्लियर हो। अब देखो यहां पर क्या चीज है कि सेवेंटी फाइव परसेंट लोगों ने तो वोट दिया, तो जितने ने दिया उसमें से दो परसेंट हो गए इनवैलिड। तो आप एक काम करो, लेट से टोटल कास्टेड मान लेते हैं कि जो वोट कास्ट किए गए दैट वाज हंड्रेड एक्स, मान लेते हैं कि जो वोट डाले गए, वोट डालने जो गए वो सौ थे, इनवैलिड कितने हो गए, इनवैलिड हो गए इसमें दो परसेंट दो एक्स, तो वैलिड कितने हो जाएंगे, नाइनटी एट एक्स, है ना। हाँ या ना बोलो सर, ये बात समझ आ गई, इतनी बात समझ आ गई। और एक बंदे को इस नाइनटी एट एक्स का सेवेंटी फोर परसेंट मिला, तीन बाई चार, और वो इसके बराबर। ये एक कंसेप्ट है, बस खत्म बात। बताओ भाई, कमेंट भी देख लूँ, बच्चे बोलेंगे सर तो कमेंट ही नहीं देख रहे, पढ़ाने में मस्त है। एक्चुअल में क्या है ना यार कि क्लास में मैं आज सारे टाइप के क्वेश्चन कवर करना चाहता हूँ। मैं चाहता नहीं कि एक भी टॉपिक आपका रह जाए, क्योंकि आज के बाद परसेंटेज आप डिसाइड कर पाओगे। अब जैसे आज खत्म होगी मेरी क्लास, तो आज आप आत्ममंथन करना, नहीं यार इलेक्शन अभी कमजोर है मेरा, अरे फ्रैक्शन भी कमजोर है यार, तो आप उस चीज़ पे फिर कमांड लोगे, उस पर पढ़ोगे एटलीस्ट। ये रिवीजन कराने का मकसद ही यही है कि आप थोड़ा सोचो कि यार परसेंटेज तो खराब है यार, चलो वापस से एक बार दोबारा देख के जाऊं, है ना, यही तो मतलब है। और मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ वरना मतलब ही क्या है, ठीक है। तो क्या हुआ भाई, सॉल्व कर लेते हैं। अब इसको सॉल्व कर लेना या करके दिखा दूं, बताओ। तीन तिया नौ, जीरो, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिर नाइन्टी एट से काट के एक्स निकाल लेना, सपोज करो जो भी आएगा मुझे नहीं पता, ठीक है, जो भी आएगा एक्स निकाल लेना। एक्स निकालने के बाद क्या पूछ रहा है, total number of votes enrol, जो आएगा वो यहाँ पे रखना। ये जो वैल्यू आएगी ये 75% की वैल्यू होगी 100, याद रखना, ठीक है भाई। तो आपको निकालनी है 100%। तो ये क्वेश्चन थोड़ा पीओ लेवल टाइप का हो गया। इससे पहले जो मैंने कराया था वो क्लर्क हो गया। तो अब दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं कि अगर क्लर्क होगा तो डेटा कटने वाला होगा, है ना, मतलब डेटा जल्दी कट रहा होगा। जैसे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, अगर ये 9800 होता तो सीधे सीधे काट देता मैं। तो अब मेरी बात ना कोरिलेट भी करना कि जो नंबर क्लरिकल होगा ना, क्लरिकल में क्वेश्चंस कट रहे होंगे, खटाखट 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 कट रहे होंगे। थोड़ा पीओ में आपको वक्त लग रहा होगा शायद। ये डिफरेंशिएशन है दोनों के डिफरेंस में, बाकी उसका भी लेवल देखा आपने, इसका भी देखा। चलो आ जाओ, हम्म नॉर्मल क्वेश्चन है, आ जाओ। थोड़ा सा घुमा रखा है बस, थोड़ा सा बहुत स्लाइटली घुमा रखा है। एक एग्जाम हुआ, 40% मार्क्स चाहिए थे पास होने के लिए, एक बंदे को इतने मिले और वो 4% से फेल हो गया। बताओ, थोड़ा सा यार बस क्लर्क लेवल है वैसे तो मेरे हिसाब से, तुम लोग भले इसको पीओ कह दो बट मैं तो इसे क्लर्क ही बोलूंगा। और प्रैक्टिस करनी है परसेंटेज तो maths में arun sir ऐप डाउनलोड कर लेना, गूगल पे आपको कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है भाई। पचहत्तर का दो परसेंट होगा ना। अरे नहीं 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 नहीं, गलत कह रहे हो बेटा, सुनो वापस आओ, इधर आओ इधर आओ। नहीं देखो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, गलत ट्रैक पे हो। मैंने क्या कहा, मैंने कास्टेड वोट्स को ही सौ माना था। मैंने क्या किया था सर, सुनो मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे दोस्त, इधर आओ। मैंने कहा कि इतने वोट डाले गए हैं और जो वोट डाले जाते हैं उसमें दो परसेंट क्या था, खराब थे, तो वो मैंने पहले हटा दिया। इतने वोट सही हैं। अब विनर इसमें से निकलता है, लूजर इसमें से निकलता है। तो मैंने कहा इस बंदे को 98 का 75% लिखा है ना, ये देखो वैलिड वोट्स। तो एक बंदे को जो 9261 मिल रहे थे वो 98x का 75% है।
ठीक है, हाँ या ना बोलो सर, कंफ्यूज मत होना, आ जाओ। चलो देखो, एक बंदे को 40% नंबर चाहिए थे पास होने के लिए, उस विद्यार्थी को 261 नंबर मिले और अगर उसको 4% और मिल जाते वो पास हो जाता, इसके बराबर कर दो। सही है, यहाँ ले आओ 36% की वैल्यू, इससे काट लो, 3 से काट लो, 3, ठीक है, 100% की वैल्यू 87 अपॉन 12 इंटू सौ, ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ। हाउस दैट? 725, none of this will my answer. ठीक है भाई, 15 सवाल में मैं हर टॉपिक कवर कर रहा हूँ। इलेक्शन हो गया, पास फेल हो गया, एक पल्प वाटर वाला क्वेश्चन और आता है, कमीशन भी तो रह गया, हाँ भूल गया ना कमीशन, कमीशन भी आ सकता है यार, किसने बोला। चलो कमीशन तो मैंने पढ़ाया अच्छे से यूट्यूब पर, वो प्लस पे पढ़ाया मैंने बच्चों को बहुत अच्छे से। चलो अगर आएगा तो एग्जाम में आएगा क्वेश्चन, में आएगा, पीओ में आएगा, क्लर्क में तो कह रहा नहीं आ सकता। बनाओ बनाओ, आओ चलो थोड़ा सा मैं कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ, मुझे पता नहीं है आपको इसका कॉन्सेप्ट मालूम है कि नहीं मालूम। आओ थोड़ा कॉन्सेप्ट समझा दूँ उसका, बताओ अगर आप हाँ भरो तो, है ना। थोड़ा कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ कि कमीशन होता क्या है। चलो let's come to commission topic, थोड़ा सा कमीशन पे बात करता हूँ। देखो आप में से जितने भी लोग बैंक में जिनकी नौकरियाँ लग जाएँगी, याद रखना जो बता रहा हूँ आज बात, तो एक टारगेट मिलता है। सपोज करो मैंने कहा कि आप मेरे साथ काम कर रहे हो और आपका एक टारगेट है। टारगेट क्या है कि आपको कोर्स बेचना है, एग्जाम्पल। तो मैंने कहा सपोज करते हैं कि अगर आपने 7000 से ऊपर के कोर्स बेचे, सॉरी 7000 से एबो आपने सेल करी, तो मैं आपको छह परसेंट तो बोनस दे दूंगा। और बोनस कब दूंगा? सात हजार से ऊपर की सेल पे। सात हजार तक क्या दूंगा? कमीशन। कमीशन भी दूंगा, सोलह परसेंट आपको कमीशन दूंगा। किसका? टोटल सेल का। अब देखो थोड़ी देर के लिए समझते हैं कि कहानी क्या है। सवाल ये है, सवाल को पहले समझना कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है, कॉन्सेप्ट थोड़ा समझते हैं। मैंने कहा कि आपको अगर आपने सात हजार से ऊपर की मेरी सेल करी तो छह परसेंट बोनस मिल जाएगा और जितनी सेल करोगे उसका सोलह परसेंट कमीशन अलग मिलेगा। अब मान लीजिए आपने सेल करी पचास हजार, एग्जाम्पल, एक बंदा है अरुण, आ जाओ, अरुण ने सेल करी पचास हजार, ठीक है, पचास हजार की सेल करी तो अरुण को क्या मिलेगा? देखो उसका कमीशन क्या क्या होगा, देखो ध्यान देना, पचास हजार की सेल कर रहा है तो कमीशन क्या होगा, एक तो उसका सोलह परसेंट ऑफ पचास हजार, एक तो ये उसको मिलेगा ही मिलेगा भाई, तो कितना हो गया सोलह पंजे अस्सी, आठ हजार रुपए उसको ये मिले, डन, आठ हजार ये मिले। थम्स अप करो यार, जिनको नहीं पढ़ना कोई दिक्कत नहीं, मेरे को फर्क नहीं पड़ रहा, मेरे को पता है क्योंकि एग्जाम में आएगा बेचारे वही परेशान होंगे, आप टेंशन मत लो, पढ़ते रहो। कमीशन ये मिलेगा प्लस बोनस भी तो मिलेगा, बोनस मिलेगा छह परसेंट। किसका बोनस मिलेगा? पचास हजार में से सात हजार माइनस करेंगे तैतालीस हजार का, क्योंकि सात हजार तक तो कुछ नहीं मिल रहा उसको बेचारे को। तो बोनस कितना मिला, दो जीरो काट दी, छह जीरो, छह तीन अठारह, चौबीस और एक, पच्चीस सौ अस्सी रुपए उसको बोनस मिला। तो भाई उसकी जेब में कितने आए, आठ हजार, दो हजार, दस हजार पांच सौ अस्सी रुपए उसकी जेब में आए। इतनी बात समझ आ गई, हाँ या ना बोलो। मैंने कहा सात हजार से ऊपर की सेल करोगे तो छह परसेंट बोनस दूंगा और जितनी सेल करोगे उसका सोलह परसेंट कमीशन दूंगा। तो मैंने कहा अरुण ने पचास हजार की सेल करी तो कमीशन अरुण को कितना मिल गया, आठ हजार रुपये मिल गया। बोनस उसको सात हजार कम कर लो इसमें से, ये मिल गया, दोनों पैसे को जोड़ के ये हुआ। अब अरुण ने क्या किया, देखो अरुण ने कहा कि भाई मैंने तुम्हारी पचास हजार की तो सेल करी और मेरे पैसे बने दस हजार पांच सौ अस्सी रुपए, इसमें से माइनस करके आपके कितने पैसे बने, जीरो, दस में से आठ गया दो, नौ में से पांच गया चार, और ये हुआ नौ, पांच में से गया चार, सॉरी ये हुआ एक मिनट उनतालीस हजार ना, उनतालीस हजार चार सौ बीस। एक बार चेक कर लो कैलकुलेशन, कमेंट फास्ट जल्दी से बताओ, हाँ या ना बोलो। आपने अपने इतने पैसे काट के उनतालीस चार सौ बीस आपने उसके हाथ में पकड़ा दिए कि ले भाई ये अपनी जेब में रख ले, चल साइड हो जाओ, है ना, या आपने अपने उसको बंदे को बोला, ठीक है, सही है। एक बार हाँ या ना बोलो, फटाफट से बोलो। अरे बोलो भाई बोलो। बयालीस के आएगा ना सर, बयालीस के क्यों आएगा यार? देखो पचास हजार की सेल करोगे तो सोलह परसेंट कमीशन वो मिल रहा है, पचास हजार में से पहले सात माइनस करोगे तो ये कंडीशन आपको गिवन है। अब आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, आपको डिपॉजिट गिवन है, तो वापस से कर लेते हैं। देखो अब बेसिक बनाते हैं। मैंने कहा मेरी सेल इतनी हुई है, आ जाओ। मैंने कहा टोटल सेल मेरी कितनी है, सौ है, तो मेरा कमीशन कितना हो गया जल्दी बताओ, सोलह परसेंट, ये मेरा कमीशन हो गया। मेरा बोनस कितना हो गया, छह परसेंट। छह परसेंट किसका, जो इतनी सेल थी उसमें से सात हजार घटा दो, तो मेरा बोनस कितना हो गया, छह एक्स चार सौ बीस, ये मेरा बोनस हो गया। हाँ या ना बोलो, सही है। ये मेरी सेल थी, ये मेरा कमीशन, ये मेरा बोनस, तो मेरी अर्निंग कितनी हो गई, मेरी अर्निंग हो गई सोलह और छह, ये देखो, हाँ या ना बोलो, ये मेरी अर्निंग हो गई। तो मैंने क्या किया, आपको इस पैसे में से अपनी अर्निंग हटा के आपको दे दिया, तो मेरी आपकी सेल इतनी हुई, इसमें से आपने अपनी अर्निंग हटा दी, और ये पैसा जो बचा वो आपने एट सिक्स वन जीरो उसको बोला कि ले भैया अपने जेब में डाल ले। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? थम्स अप, कमेंट फास्ट, है ना भाई। सेल मेरी सौ थी, वही पचास हजार वाला कॉन्सेप्ट, तो इतना कमीशन तो मिलेगा, प्लस बोनस सात हजार कम करके वो मिला, दोनों को जोड़ के मेरी अर्निंग हुई। मैंने कहा मेरी सेल में से अर्निंग कम करके मेरे को इतने पैसे आपको लौटा दिए, लिखा है ना सेल्समैन डिपॉजिट इतना, after deducting his earning from the sale. How's that? Concepts clear है? बस हो गया सॉल्व। तो सौ में से बयासी गया, कितना हो गया, बाईस गया, सेवेंटी एट एक्स, ठीक है। यहां फेंक दो चार सौ बीस, जीरो दो एक तीन छह चार दस। तो पूछ क्या रहा है कि मेरी सेल बताओ, कर लोगे हाँ या ना में जवाब दो, जो भी आंसर आ रहा है चेक कर लेना। डन, हाउस दैट सोलह परसेंट और छह परसेंट, ठीक है। Done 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 done. जो भी आंसर है वट एवर वो चार्ज कर लेना, वो आपकी कॉल है। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन ये वाला हो जाएगा। आ जाओ, ट्राई करो, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, बढ़िया क्वेश्चन। बस तीन सवाल रह गए, बस रुक जाओ, तीन सवाल रह गए, फिर तुम्हें सी एस भी मिलवाऊंगा। कमेंट कमेंट फास्ट बनाओ, शाबाश मेरे शेरों, बनवाओ बनवाओ। 420 माइनस होगा, एक मिनट रुको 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 रुको, सही कह रहे हो, 420 माइनस होगा, रुको रुको रुको, गलत कर दिया, अरे दादा माइनस होगा जीरो। चलो गुस्सा करने वाली क्या बात है, 11 में से 2 गया 9, 5 में से 4 गया 1, ये लो, ठीक है, और माइनस होगा, सही कह रहे हो। वही है ना, कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं ईमानदारी से, बाकी तो सब बस देख रहे हैं मेरे हिसाब से, ठीक है। ये माइनस होना था ना, ये ये माइनस प्लस हो गया, माइनस आ जाएगा ना। चलो नेक्स्ट आ जाओ। निर्वाण ने क्या किया, 20% खर्चा किया फूड पे, 15% दिया वाइफ के एजुकेशन को, और बचे 40% का उसने एंटरटेनमेंट पे किया, 30% मेडिकल पे किया, लेफ्ट उसके पास इतना after all these expenditure. See, मान लो मेरी इनकम 100 रुपए थी, 20% मैंने फूड पे खर्च कर दी, 15% मैंने अपनी बीवी को एजुकेशन के लिए दे दिया कि लो भैया तुम भी पढ़ाई कर लो, bank exams की तैयारी कर लो, ठीक है। तो मैंने कहा रुपये 35 रुपए खर्च हो गए, है ना, सही बात है। चलो 35 रुपए खर्च हो गए। उसके बाद बोल रहा है 40% ऑफ द रिमेनिंग, रिमेनिंग कितना बचा, 65 बचा। इसका 40% उसने क्या किया, एंटरटेन पे और 30 मेडिकल पे, यानी 40 और 30 70% खर्चा किया, तो इसका भी 30% बचा केवल, और वो किसके बराबर है, हाउस दैट, हरी अप फास्ट। अरे बोलो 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 भाई, बोलो बोलो बोलो, थम्स अप। तो सीधा सीधा काट लूं, थर्टीन फाइव जा, थर्टीन सिक्स जा, पांच से छह बार, छह से छह कटा, तो कितना हो जाएगा, सौ सौ दस हजार, गड़बड़ कर देगा छक्का तीस। क्या निकालना है हमको, निर्माण मंथली इनकम, गड़बड़ आ रहा है, चेक कर लेना कुछ कैलकुलेशन में, मेरी दिमाग थोड़ा काम नहीं कर रहा है। कितना आ रहा है, 40,000 आ रहा है, चेक करो एक बार फटाफट से।
सत्तर होगा, सत्तर को, अच्छा हाँ नहीं सत्तर की होगा, चालीस और तीस खर्च किए तो देखो दिमाग देखो सही तो है, चालीस और तीस सत्तर खर्च किए, तीस ही तो बचा, उसके बाद बचा ना तीस परसेंट, तो कैलकुलेट कर लेना भाई, कैलकुलेशन कहाँ गड़बड़ की है मैंने, ठीक है चेक कर लोगे ना। आगे बढ़ू, एक बराबर चार सौ आएगा, मतलब काट पीट के एक बराबर चार सौ आ जाएगा, सौ बराबर फोर्टी थाउजेंड, ठीक है डन, इंपॉर्टेंट है। चलो क्वेश्चन नंबर एटीन आ जाओ, बहुत प्यारा सवाल है, दिल खुश कर देगा, आ जाओ। आपने शायद सवाल देखा भी नहीं होगा ऐसा, मैं दो सवाल और रह गए बस, मेरा भी कमिटमेंट पूरा हो जाएगा। बैग कंटेन तीस कॉइन, अच्छा सवाल है, मजा आएगा, दिल खुश करेगा यार, ऐसा नहीं कि दिमाग। सवाल पढ़ो सर, कुछ हो गया क्या? एक बोल रहा है Unacademy में फ्री क्लास, तो इन सब चीजों में दिमाग लगता है कि फ्री क्लास एक घंटे की हो गई। इधर आओ इधर आओ यार, तुम एक बात बताओ, अपने भविष्य को लेके सीरियस नहीं हो तो किस बात के लिए सीरियस हो? सच बताओ, मतलब यूट्यूब अगर सच में तुम्हें टाइम पास के लिए यूट्यूब देखना है तो कच्चा बादाम देखो, अब कम से कम व्यूज तो बढ़ रहे हैं। तुम बताओ, गलत तो नहीं कह रहा हूँ? गलती सब्सक्राइब कर लिया तुमने मेरा चैनल। एंटरटेनमेंट के लिए काम करो, कपिल शर्मा जाओ, यहाँ क्यों कमेंट सेक्शन में चिट चैट कर रहे हो? आजकल तो सोशल मीडिया इतना आगे यार, सीरियस नहीं हो बिल्कुल भी। नौकरी दो दस दिन बाद मिल जाएगी। आ जाओ, लो नीचे गिर गया, आ जाओ। अच्छा सवाल था ना ये सवाल, तुमने रेशियो में देखा होगा, बहुत मेहनत लगती है यार कंटेंट बनाने में। देखो मैं तुम्हें बताऊं, ग्यारह बजे ब्रेकफास्ट किया था, ग्यारह बजे से लेकर अब तक खाना नहीं खाया मैंने। अब तुम्हें लग रहा होगा झूठ बोल रहे हैं, ऐसी आदत नहीं है मेरी, तुम्हें बताइए। आ जाओ, पहले तो बैक टू बैक क्लासेस हुई, छह बजे तो मैं बच्चों को बताया, उनके साथ ही गया था छह बजे तो, है ना। कौन कौन थे आज बैच में मेरे साथ? छह बजे वाले, चार बजे वाले बैच में। छह बजे तो मैं क्लास लेके गया वहां से, छह बजे नहीं साढ़े पाँच के आसपास की बात है शायद, साढ़े पाँच बजे वो गया मैं, साढ़े पाँच के बाद राकेश तत्वावत, वो वही सजेस्ट कर रहे हैं जो खुद भी करते हैं, है ना राजेश, राकेश मतलब। चलो आओ, एक बैग में तीस कॉइन है, तीस कॉइन है पच्चीस पैसे के, छोड़ दो अभी, बारह सौ कॉइन है पचास पैसे के, बारह परसेंट और पच्चीस पैसे कॉइन। अब देखो बारह परसेंट इसका, इसका बारह परसेंट कितना होता है सर, ईमानदारी से बोलूं वन बाई फोर, तीन कॉइन आपने रिमूव किया, तीन कॉइन की वैल्यू होती है पच्चीस पैसे के तीन कॉइन पचहत्तर पैसे, मतलब पॉइंट सेवन फाइव रुपीज है ना, रुपीज में देखते हैं, इतना पैसा आपने बाहर फेंक दिया। इस वाले का चौबीस परसेंट, बारह सौ कॉइन्स का चौबीस, बारह सौ कॉइन्स है, बारह कॉइन नहीं, बारह सौ कॉइन्स, तो बारह सौ कॉइन्स मतलब परसेंट बारह इंटू चौबीस, चौबीस दूनी बारह दूनी चौबीस, बारह चौका अड़तालीस, तो दो सौ अट्ठासी कॉइन्स आपने बाहर फेंके। तो मतलब कितने रुपए आपने बाहर फेंके, टू से डिवाइड करो, वन फोर्टी फोर रुपीज आपने बाहर फेंके। कितने रुपीज आप बाहर फेंक रहे हो, एक सौ चवालीस रुपए पचहत्तर पैसे आप बाहर फेंक रहे हो। और पैसे हैं कितनी जेब में हमारी, तीन सौ कॉइन का मतलब पच्चीस या पचहत्तर, तीस कॉइन है, साढ़े सात रुपए जेब में यहाँ पड़े और यहाँ छह सौ रुपये पड़े हैं, तो हमारी जेब में छह सौ सात रुपये पॉइंट पाँच पैसा पड़ा है और हमने एक सौ चवालीस रुपये फेंक दिया। तो बोल रहा है कि percentage of money remove from the bag, कर लोगे अब किसे भी करके दिखाऊं पूरा पूरा, तो मोटा मोटा डेढ़ सौ वन बाई चार, इक्कीस परसेंट के अराउंड बनना चाहिए आंसर, इक्कीस या तीस, चेक कर लेना, ठीक है, डन। तो बैग से निकाले गए पैसे कितने हैं, राउंड फिगर में एक सौ चवालीस, एक सौ पैंतालीस कर लो और ये छह सौ आठ कर लो, तो मेरे हिसाब से वन बाई फोर पच्चीस, इक्कीस परसेंट के अराउंड आंसर होना चाहिए। हाँ या ना बोलो, मेरे हिसाब से तो आंसर होना चाहिए इक्कीस परसेंट समथिंग होना चाहिए यार, है ना। सर आपने गलत पढ़ लिया, कुछ हो गया क्या, कुछ गलती पढ़ ली क्या हमने, क्या गलत पढ़ लिया भाई, रुक जाओ देख ले, एक मिनट रुकना जरा यार, एक मिनट रुको रुको, कुछ गलत पढ़ लिया, हिंदी में english है, हिंदी में ठीक, english में, एक मिनट पढ़ लेता हूँ भाई, रुक जाओ। पच्चीस पैसे के मूल्य के छह सौ सिक्के हैं यार, वहाँ छह सौ सिक्के, वहाँ तीस कॉइन है, बताओ किसके अकॉर्डिंग करूँ लो। और पचास पैसे मूल्य वर्ग के बारह सौ। अब किसके अकॉर्डिंग करना पसंद करोगे, english या हिंदी? हिंदी में देखिए, चलो हिंदी में भी देख लो, आ जाओ। हाँ मैं समझ गया तुम्हारी बात, समझ गया यार, वो हिंदी वाले ने छह सौ कर रखा, चलो कोई बात नहीं, आ जाओ हिंदी के अकॉर्डिंग कर लो। लो हिंदी में बोल रहा है कि पच्चीस पैसे के छह सौ सिक्के हैं, तो 25 पैसों के 600 सिक्के हैं, तो कीमत कितनी हो गई, डेढ़ सौ रुपये की। 50 पैसों के 1200 सिक्के हैं, तो कीमत कितनी हो गई, 600 रुपये, तो पूरी कीमत हो गई साढ़े सात सौ रुपये। अब क्या हुआ भाई, देखो इस वाले के आपने 25 पैसों के 12% निकाल दिए, 12% निकाले तो 12% यानी कि 72 सिक्के निकाले, 72 सिक्के का मतलब 18 रुपये आपने निकाले। इस वाले के आपने 24% निकाले, 24% वही 288, आधा 144 रुपये। अब ठीक है भाई, इतने रुपए निकाले इतने से, ठीक है, अब सही है। तो 162 निकाले 750 में से आंसर आ जाएगा। लो गुस्सा करने वाली क्या बात है यार, जीरो से जीरो, पाँच से पंद्रह, पाँच नहीं दस, और इक्कीस पॉइंट छः आएगा आंसर, साफ साफ दिखाई दे रहा है, पंद्रह एकम पंद्रह से तीन। डन। चलो दो क्वेश्चंस घर के लिए दे रहा हूं, क्वेश्चन 19 और क्वेश्चन 20। 19 क्वेश्चन स्पेशली खास है, पल्प वाटर वाला, करा ही देता हूँ छोड़ो, या घर के लिए दे दूँ बताओ, पल्प वाटर वाला, ठीक है। तो ईमानदारी से बताओ परसेंटेज पढ़ के अच्छा लगा आज, मतलब एक होता है ना कि मजा आया होगा। चलो आओ तो मैं सी से मिलवाता हूँ फिर। परसेंटेज पढ़ के मजा आया कि नहीं आया, जल्दी बताओ पहले फटाफट से सारे के सारे बच्चे आ जाओ, इनसे पूछो कि परसेंटेज पढ़ के अच्छा लगा कि नहीं लगा। अरे मुझे नहीं पूछना, उनको पूछो। वहाँ देखो कैमरा देखो, वहाँ है, वहाँ पता है कितने बच्चे देख रहे हैं बताऊँ? हाँ देख रहे हैं चौदह सौ, चौदह सौ बच्चे देख रहे हैं इस समय। कितने देख रहे हैं? चलो ठीक है, एक बार इनको बोलो कि लाइक कर दे फटाफट से, जरा बोल दो। अरे बोलो ना, लाइक करो, हैं? ऐसे बोलो, सुनो ऐसे मत बोलो, ऐसे बोलो, कमेंट करो। चलो भाई मजा आया परसेंटेज पढ़ के, तो मैं अभी फिलहाल बहुत बढ़िया रिलैक्स लूंगा, फिर कल मिलूंगा 8 बजे आप लोगों के साथ, ठीक है। आज के लिए इतना ही, session को करता हूँ एंड, ठीक है भाई। और आज के लिए इतना ही, session को करता हूँ एंड। मिलते हैं फिर आप लोगों से कब, कल सुबह 10 बजे और सुबह 8:30 बजे। Thank you so much, bye bye. Video को लाइक करना और प्यारा सा एक कमेंट देना कि सर परसेंटेज अच्छा रिवाइज हो गया। एक होता है रिवाइज होना, एक होता है अच्छा रिवाइज हो गया। तो कमेंट बॉक्स पे जरूर बताना कि परसेंटेज आपका कैसा रिवाइज हुआ। कल का टॉपिक है हमारा Profit Loss, उसका इवेंट लग दिया जाएगा। बाकी अगर आप लोगों को मजा आ रहा है मेरे साथ पढ़ने में तो Unacademy को सब्सक्राइब आप कर सकते हो। मेरा नया कोर्स भी आ रहा है, उसके बारे में बताया तो कुछ नहीं करना, Unacademy पे कभी भी आप सब्सक्राइब करो, बस मेरा नाम याद रखो, ए फॉर अरुण, और लगा देना 10, आपको मिलेगा 20% का डिस्काउंट। सही है? चलो, thank you so much, good bye, thank you, thank you, thank you, bye bye, good night, thank you so much.
Unacademy. Let's crack it.
अगर आपका टारगेट है टू क्रैक bank exams तो आप आए हैं सही जगह पर। स्टूडेंट्स के लिए maths यूजुअली सबसे टफ सब्जेक्ट होता है, but with my expertise I will ensure that you ace maths like a pro. बस आप मेरी लाइव क्लासेस को अटेंड करिए and follow up your preparation with practice. Maths ace करने के लिए आपको चाहिए right mindset and guidance. In this journey to crack it, I will be your guide.
Unacademy. Let's crack it.
आ जाओ आ जाओ आ जाओ, लेट्स ट्राई लेट्स ट्राई। आज बेटा कम से कम 2000 बच्चा आपको लेके आना है, ये जिम्मेदारी आपकी है। डेढ़ घंटे बढ़िया क्लास होगी, बहुत बढ़िया। चलो अच्छा सवाल था, आइए बस इतना टाइम दूंगा। देखो पहले आपने ट्राई किया, मुझे नहीं पता कि आपने इस क्वेश्चन में सही जवाब दिया गलत जवाब दिया, but this question is very very important for exam. आइए सवाल कह रहा है कि मनोज ने तीन खरीदे एक रुपए में, तीन कैंडी खरीदी एक रुपए में, जितनी कैंडी यहां खरीदी उतनी कैंडी चार में दो रुपए में खरीदी। अब बोल रहा है कि जितनी यहां खरीदी उतनी यहां खरीदी, दोनों में बराबर कैंडी खरीदी, तो यहां मल्टीप्लाई चार से यहां तीन से कर लो, तो यहां भी तीन चार से करनी पड़ेगी और यहां तीन से करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब हुआ कि बारह कैंडी मैंने चार रुपए में खरीदी और इधर मैंने बारह कैंडी छह रुपए में खरीदी। हाँ या ना बोलो फटाफट से। तो क्या मतलब हुआ, मैंने चौबीस कैंडी खरीदी दस रुपए में। जल्दी से बताओ। पूछ रहा है कि छह दो के हिसाब से बेच रहा है, छह कैंडी दो रुपए के हिसाब से बेच रहा हूं, तो चौबीस बेचनी है, यानी चार से यहां मल्टीप्लाई, चार से यहां मल्टीप्लाई, तो चौबीस कैंडी कितने रुपए में बेच रहा हूं, आठ रुपए में बेच रहा हूं। ये मेरी सेलिंग प्राइस है और ये मेरी कॉस्ट प्राइस है। तो बताइए मुझे प्रॉफिट कितने का हुआ। दस रुपए की मैंने खरीदी, आठ रुपए की मैंने बेची, तो मुझे तो लॉस हो रहा है, दो रुपए का लॉस हुआ दस पे इंटू सौ, तो लॉस कितने का हुआ, ट्वेंटी परसेंट लॉस। कितने लोगों का आंसर यही था। Revision Class है, देखो मैं फिर से रिपीट करूंगा, this is a revision class है ना। तो आप जितने भी लोग यहां पर आ रहे हैं वो रिवाइज करने आए हैं मेरे साथ। यहां पर वो कैंडिडेट्स आया है जिसका एग्जाम सात तारीख में, कितने लोगों का एग्जाम है, सात आठ बीस। आपका पीओ का एग्जाम हो, क्लरिकल का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम हो, इस टॉपिक पर आप पूरा रिवीजन कर लो। सही है भाई। तो जितने लोगों ने आंसर किया twenty percent is the right answer. सब लोगों ने आंसर किया था, सबका आंसर सही था। सेम अप्रोच भी देख लो, मुझे नहीं पता आपने कौन सी अप्रोच से किया। तो हमारा पहला क्वेश्चन हुआ समाप्त। आज मैं पच्चीस सवाल लेकर आया हूं, पच्चीस सवाल, ठीक है। सवाल नंबर दो, चलो अगेन पचास सेकंड आपके लिए, उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर है ये सवाल। This type of questions can be seen in PO exam.
देखो जिनको अर्थमेटिक पढ़ना है बेटा वही यहां पर रहे, मेरा तो एक निवेदन है, केवल अर्थमेटिक वाला बच्चा ही यहां पर आए। आ जाओ, पचास सेकंड। अच्छा सवाल है, पीओ में एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। बाबू कह रहे हैं कि सर फ्री में ही पढ़ा दिया करो। बेटा इसके ना मैं तुमसे ना एक लाख रुपए ले रहा हूं। बाबू, ओ बाबू इधर आओ, इसके एक लाख रुपए ले रहा हूं। अरे महान भाऊ, ये फ्री में ही पढ़ा रहा हूं, चलो आ जाओ। ना पढ़ने वाले बहाना चाहिए ना पढ़ने का, ठीक है, आ जाओ। संदीप ने क्या किया, कुछ पेंसिल खरीदी, पांच पेंसिल खरीदी एक रुपए में, और उतनी ही पेंसिल उसने चार खरीदी उसी भाव में एक रुपए में। अब देखो तो क्या कह रहा है, जितनी पेंसिल यहां खरीदी उतनी यहां खरीदी, और बेच रहा है वो नौ पेंसिल बेच रहा है दो रुपए में। अब देखो जितनी खरीदी उतनी बेची भाई, तो पहले तो आप डिसाइड करो कितनी खरीदी कितनी आपने, इन दोनों को बराबर कर लो, यहां चार से मल्टीप्लाई, यहां पांच से, तो चार पंजे बीस और बीस, चालीस पेंसिल आपने कितने में खरीदी, यहां चार से कर दो, यहां पांच से कर दो, तो आपने कहा चार रुपए और पांच रुपए, नौ रुपए में आपने चालीस पेंसिल खरीदी, और बेची आपने कितने में, नौ पेंसिल दो रुपए में। अब जितनी खरीदी उतनी बेचोगे। अब नौ और चालीस में यहां भी सिंपल बनाओ, इसको क्या करो, चालीस से मल्टीप्लाई कर दो, तो तीन सौ साठ पेंसिल आपने कितने रुपए में बेची, आप बेच रहे हो अस्सी रुपए में, हाँ या ना बोलो, ये बेच रहे हो एसपीए, तो खरीदी आपने चालीस है, तो यहां भी किससे कर दो, नौ से कर दो, तो तीन सौ साठ पेंसिल आप कितने में खरीद रहे हो, इक्यासी रुपए में आप खरीद रहे हो। कॉन्सेप्ट यहां तक पूरे सेम थे जो आपने पिछले सवाल में पढ़े, और ये क्वेश्चन आपके पीओ में आएगा। तो मैंने क्या बोला, इक्यासी रुपए का खरीद रहा हूं, अस्सी रुपए का बेच रहा हूं, तो हानि कितने रुपए की हुई, एक रुपए की हानि हुई। एक रुपए किसके बराबर है, कहां गया वो, तीन के बराबर है, तो एक बराबर तीन, तो आर्टिकल कितने, तीन सौ साठ, तो वन जीरो एट जीरो यानी तीन सौ साठ की तीन से गुणा कर दी, तो इतने आर्टिकल आपके खरीदे और बेचे। तो हम साहब एक बार जल्दी से बताओ सारे के सारे, एक बार शेयर कर दो सब लोग, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
थम्स अप। हाँ भैया बोलो, अरे कुछ बोलो। जब मैं बोलने के लिए बोलता हूं तो आवाज नहीं निकलती, और जब बोलता हूं पढ़ लो तो ऐसी ऐसी जगह से आवाज निकलती है कि तुम्हें खुद नहीं पता होता कि कहां से आवाजें आ रही हैं। पढ़ लो, सिलेक्शन हो जाएगा भाई, नौकरी मिल जाएगी, शादी नहीं होगी वरना मैं कह रहा हूं, देख लेना। आ जाओ, दो सवाल अच्छे थे। पहले सवाल में क्या पूछा उसने, परसेंटेज प्रॉफिट, तो परसेंटेज Profit Loss निकाल लोगे। कई बार आर्टिकल भी पूछ सकता है, तो आर्टिकल के लिए मैंने क्या किया, इक्यासी रुपए का खरीदा, अस्सी रुपए का बेचा, एक बराबर तीन, तीन सौ साठ बराबर one zero eight zero. Got it. तो दो तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, नंबर ऑफ आर्टिकल भी पूछ सकता है, whether he can ask Profit Loss percent. दोनों क्वेश्चन बहुत ही प्यारे क्वेश्चन थे हमारे, ये वाला क्वेश्चन भी और ये वाला क्वेश्चन भी। प्रॉफिट परसेंट लॉस क्लरिकल में पूछ सकता है, इसमें वो तुम्हारा पीओ में आ सकता है। सवाल नंबर तीसरा, चलो ये भी सवाल नॉर्मल सवाल है, क्लरिकल में आएगा, बीस सेकंड का क्वेश्चन है, जल्दी से बनाएंगे, शाबाश मेरे शेरों। चलो बेटा, जितना अच्छा कंटेंट दे रहा हूं मार्केट में घूम लेना, आधे से ज्यादा लोग तो डायरेक्ट पढ़ा रहे हैं, डीआई पढ़ा रहे हैं, सिंप्लीफिकेशन पढ़ा रहे हैं, डीआई भी ऐसी पढ़ा रहे हैं कि भाई अब वो बात सच है कि क्लरिकल में इजी आती है, बट मेंटली तो तुम्हें प्रिपेयर करके जाऊं। अब ये वाला क्वेश्चन है, मुझे पता है एग्जाम में यही आएगा, तो क्या मैं सारे ऐसे करा दूं? नहीं, मैं कुछ क्वालिटी क्वेश्चंस भी लेकर आया हूं ना। चलो आ जाओ, देखो सवाल क्या कह रहा है कि by selling an article for rupees इतने, अगर मैं इतने रुपए का बेच रहा हूं तो आठ का लॉस हो रहा है, यानी मैं बानवे का बेच रहा हूं, तो बताइए अगर मैं अठहत्तर का बेचूंगा तो कितना प्रॉफिट हुआ, इंटू सौ, तो सीपी कितना आ गया, तेईस तिया उनसठ, तेईस से चार, तो यहां से मेरा सीपी आ गया सेवेंटी फाइव। अब कितने का बेच रहा हूं, सेवेंटी एट, प्रॉफिट हुआ तीन का, सेवेंटी फाइव पे इंटू सौ, तीन से मैंने काटा पच्चीस, पच्चीस से मैंने काटा चार परसेंट का मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। बट मुझे पता है कि क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे, सच बता रहा हूं, ऐसे क्वेश्चन आएंगे तुम्हारे क्लर्क में, लेकिन अंदर से मेरी आवाज नहीं आती। तो मैं बता रहा हूं, इधर आओ, सुनो कान खोल के, ये क्वेश्चन ही आएंगे मेरे दादा। लेकिन क्या होता है ना कि मुझे पता है पेपर इजी आएगा, बट अगर टफ आ जाए, भाई लागो एक बात याद रखना, मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, आप लाइफ में अच्छी चीजों के लिए तो तैयार ही रहते हो जीवन में। मान लो कहीं से पैसे आने तो खुद के चारों क्वेश्चंस बहुत अच्छे सवाल है, एग्जाम में जरूर आएंगे। चलो सवाल नंबर पांचवा, लेट्स सी, अच्छा सवाल है, क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है दोस्त। चलो तुम छोड़ दो, वो तुम्हारी अलग बात है। अभी मात्र तेरह सौ लोग देख रहे हैं, तुम लोगों को शर्म नहीं आ रही कि सर इतनी मेहनत कर रहे हैं, कम से कम दो हजार पहुंचाएं। चलो शेयर करो।
दो हजार से कम बच्चे आने नहीं चाहिए आज मेरा, तुम लोगों की सबकी जिम्मेदारी है, सब सबके फेसबुक पे शेयर करवाना, एक एक वीडियो बनाओ। प्यारा क्वेश्चन है, नंबर सीरीज वीरीज पढ़ना हो तो भाई तुम लोग कहीं और जाके पढ़ सकते हो, मैं नंबर सीरीज तो नहीं पढ़ा रहा हूँ और ना ही मैं तुम्हारी अर्थ वो पढ़ा रहा हूँ सिंप्लीफिकेशन, वो सुबह पढ़ाता हूँ। आ जाओ, रात को भी पढ़ना है तो बताओ, आ जाओ। चलो, इतना प्यारा सवाल है ना कि मेरे को लगता है कि इस तरह के सवाल आने चाहिए एग्जाम में। आ जाओ, सी कमेंट एवरीवन। नीलेश ने एक बास्केटबॉल खरीदी एक्स परसेंट प्रॉफिट पे बेची, सॉरी, अगर वो दस परसेंट ज्यादा पे खरीदता और एक सौ चालीस रुपए ज्यादा पर बेचता तो उसको जो प्रॉफिट होता वो इतना होता। यदि कॉस्ट प्राइस उसकी आठ सौ रुपए है तो वैल्यू ऑफ एक्स बताइए। सी, अगर मैंने कहा कॉस्ट प्राइस मेरी आठ सौ रुपए, सी, तो पहले प्रॉफिट कितना हो रहा एक्स परसेंट, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा आठ सौ में इसका एक्स परसेंट आठ एक्स जोड़ दो, हाँ या ना? फंडामेंटल्स रखो ना, कोई दिक्कत थोड़ी ना है यार। अब उसने क्या कहा कि दस परसेंट मोर पे खरीदता, यानी कि वो आठ सौ अस्सी रुपए में खरीदता। सही है दोस्त, आठ सौ रुपए गिवन है, एक्स का प्रॉफिट हुआ यानी इतने रुपए का बेच रहा है। फिर मैंने कहा दस परसेंट ज्यादा पे खरीदता तो आठ सौ अस्सी रुपए, eight eighty, ten percent eighty rupees ज्यादा, फाइन। और वन फोर्टी मोर पे बेचता, वन फोर्टी मोर मतलब इस वाले से, तो नाइन फोर्टी प्लस एट एक्स। तो साथ ही यहां पे प्रॉफिट कितना हुआ भाई, यहां प्रॉफिट कितना हो रहा है एक्स प्लस पांच परसेंट। तो हम बोल सकते हैं एक्स प्लस पांच परसेंट किसका, इसका। तो सीधा सीधा कर लो, यहां प्रॉफिट जो हुआ परसेंट, मतलब इसका एक्स प्लस पांच परसेंट लिखा है ना, तो एक्स प्लस पांच परसेंट आप सीधा बोलो इसको, टेक्निकली बनाते हैं कि आठ सौ अस्सी का एक्स प्लस जो पांच परसेंट है, this must be equal to इनके बीच का जो डिफरेंस है दैट इज, इसमें से इसको घटाओ, जीरो, चौदह में से आठ गया, सिक्सटी प्लस एट एक्स, हाँ या ना बोलो, this is equal to sixty plus eight x. अगर ये वाली थ्योरी समझ आ गई ना तो आप सच में तैयारी कर रहे हो कंपटीशन की, वरना तो फिर भाई आप घूम रहे हो और झूम रहे हो। एक हमारे बीच में कोई पता नहीं ऐसे ऐसे लोग आ जाते हैं, क्या बताएं, ये वाला क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इसमें कोई समस्या है तुरंत पूछ लो, मैं बता रहा हूँ बहुत प्यारा क्वेश्चन था कि इतने रुपए का खरीदा, इतने का प्रॉफिट हुआ, इतने का बेच रहा है। फिर बोल रहा है दस परसेंट मोर, यानी इतने रुपए का खरीदा, दस परसेंट मोर, एक सौ फोर्टी मोर, ये देखो, तो इसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट ये हुआ, बट प्रॉफिट हुआ कितना, इतना, तो मैंने कहा आठ सौ अस्सी का इतना परसेंट इसके इक्वल है। सर क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है, बहुत अच्छे। तो नाउ सॉल्व कर लो, आठ सौ अस्सी एक्स प्लस पांच percent that is sixty plus eight x, सही है ना? मजा आ रहा है सवाल पढ़ने में? जीरो से जीरो, टू से काट लो, फोर बार टू से फोर बार टू से फाइव, तो forty four x, forty four का पांच गुना दो सौ बीस, छह पंजे तीन सौ, आठ पंजे चालीस एक्स। सी यहाँ फेंको फोर एक्स की वैल्यू, यहाँ फेंको अस्सी, एक्स बराबर हो गया साथियों। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में बिल्कुल पूछे जाते हैं और जब आप देखते हैं ना तो वहां पर आपको लगता है कि सर ये तो किसी ने पढ़ा ही नहीं है। नॉर्मल क्वेश्चंस भी रखे हैं मैंने और मैंने क्वालिटी भी रखी है क्वेश्चंस की। मजा आया नहीं आया सर क्वेश्चन? तो एक्स की वैल्यू पूछ रहा था, find the value of x, तो एक्स मेरे हिसाब से तो बीस आ रहा है इसमें आंसर, है ना? डन, ठीक है भाई, क्लियर हो गया। अच्छा क्वेश्चन था, सही है। एक बार थम्स अप। नाइन फोर्टी कहां से आया? नाइन फोर्टी दिए देखो, ये आपकी पहले सेलिंग प्राइस थी, इसमें आपने एक सौ चालीस रुपए और जोड़ दिए, आठ सौ अस्सी में एक सौ चालीस जोड़ दिया, nine forty eight x as it is, ठीक है, सही है भाई? हाँ बोलो, क्लियर है ना? ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर छठा सवाल लो, तुम थोड़ा टफ क्वेश्चन पढ़ के इजी में आ जाओ। चलो इजी भी इतना इजी नहीं है, थोड़ा सा इजी है। राकेश बोल रहे हैं सर मैंने पांच छह के पेपर, पांच छह के पेपर सॉल्व किए लास्ट फाइव सिक्स के, ऐसे क्वेश्चंस मिले नहीं पेपर में। तुम्हें जान के हैरानी होगी बेटा, जो क्वेश्चंस मिले हैं ना तुम्हें, वो भी लोग खुद से बनाते हैं मेमोरी बेस बोल के, क्योंकि एग्जामिनर तो पेपर देता ही नहीं है, समझ रहे हो? फोर्टी फोर परसेंट, अरे इतना हलवा सवाल है यार, लो आ जाओ। Difference between selling price and cost price, मुझे पता था एक आधा क्वेश्चन हलवा भी रखना चाहिए तुम लोगों के लिए, ताकि समय समय पे तुम्हें मजा आता रहे। प्रॉफिट परसेंट, 25 परसेंट का मतलब वन बाई फोर, यानी सीपी हुआ चार, प्रॉफिट हुआ एक, एसपी हुआ पांच। इनके बीच का अंतर एक बराबर दो सौ दस, पांच बराबर एक हजार पचास। वही तो पूछ रहा था वो। हाँ भैया ये रहा, rrb clerk में आएगा, उड़ा दोगे मुझे पता है, उड़ा दोगे। नेक्स्ट, शाबाश मेरे दोस्त, आ जाओ। एक और क्वेश्चन, बहुत प्यारा सवाल है, मजा आ जाएगा। चलो टफ नहीं है, फिर कहूंगा टफ नहीं है। मेरे एक भी क्वेश्चन आपको ऐसे फीलिंग नहीं होगी सर टफ हो रही है, बस मेंटली प्रिपेयर करवाना चाहता हूं, मकसद यही है बस। बनाओ शाबाश, पचास सेकंड, छप्पन सेकंड, आ जाओ। इतना टाइम थोड़ी ना देना बेटा। क्वेश्चन नंबर सातवां आ जाओ। बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत जबरदस्त सवाल है, मजा आ जाएगा। देखो सवाल ना पहले पूरा पढ़ना है, देखो सवाल पहले पूरा पढ़ना है, मजा आएगा। सवाल क्या कह रहा है देखो कि मदन ने एक टीवी खरीदा और एक रेफ्रिजरेटर खरीदा बत्तीस हजार रुपए का, ठीक है। सुनो पढ़ते कैसे हैं, टीवी को बेचा एक्स की लॉस पे, प्रॉफिट हुआ एक्स का, छोड़ दो, प्रॉफिट हुआ बारह सौ रुपए का, कॉस्ट प्राइस दे रखी टीवी रेफ्रिजरेटर। कितना सिंपल क्वेश्चन था यार। देखो ये टीवी है, ये रेफ्रिजरेटर है, तो टीवी की कीमत कितनी है फाइव एक्स, इसकी कीमत कितनी है ग्यारह एक्स, और दोनों का सम हो जाएगा सोलह एक्स बराबर बत्तीस हजार। पता नहीं क्या कर रहे हो तुम लोग, एक्स तो नहीं दो हजार, तो यानी ये कितने रुपए का हो गया टेन थाउजेंड इसकी कीमत है, और इसकी कीमत कितनी है इसको हटा दूं, इसकी कीमत हो गई बाईस हजार। ये वाला तो सबने कर लिया होगा, इतना तो कोई दिक्कत ही नहीं यार। और ये एक्स भी छोड़ोगे कि एक्स तो दे रखा उसमें, तो ये पांच और ग्यारह का रेशियो था। देखो ये पांच रेशियो ग्यारह, तो ग्यारह और पांच सोलह बराबर थर्टी टू के, सीधा एक बराबर टू के, ये कर लिया। अब देखो यहां कितने का लॉस हो रहा है, एक्स परसेंट का लॉस हो रहा है ना, एक्स परसेंट यानी इसका हंड्रेड एक्स हो गया, और लॉस है तो नेगेटिव हो जाएगा। प्रॉफिट हुआ एक्स का, प्रॉफिट एक्स परसेंट दो सौ बीस एक्स पॉजिटिव। अब सी इतना प्रॉफिट हुआ इतना लॉस हुआ, तो ओवरऑल क्या हुआ, इतना लॉस हुआ इतना प्रॉफिट हुआ, दो सौ बीस का प्रॉफिट हो रहा है, एक सौ रुपए का लॉस हो रहा है, तो ओवरऑल जो हुआ वो वन ट्वेंटी एक्स का प्रॉफिट हुआ, दैट इज इक्वल टू बारह सौ, एक्स की वैल्यू आ गई दस। तो find the value of this thirty seven point one by मतलब थ्री बाई एट, एक्स की वैल्यू दस और छह सोलह, आठ दूनी सोलह, दो तिया छह। मुझे नहीं पता आपको ये क्वेश्चन क्वालिटी वाला लग रहा है नहीं लग रहा है, बट जब एग्जाम में जाओगे तो आपको फीलिंग आएगी हाँ सर ऐसे क्वेश्चंस वाकई में बहुत अच्छे कराए आपने। मैं लिटरली कह रहा हूँ, जो जो मुझसे अर्थमेटिक पढ़ रहा है ना उसका सिलेक्शन होगा, देख लेना। मेरा बस एक ही है वादा, सिलेक्शन देंगे सबसे ज्यादा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर आठवां आ जाओ, एक और अच्छा सवाल। एक ही है वादा, सिलेक्शन देंगे सबसे ज्यादा। चलो चलो भैया, और तुम लोग जो पढ़ रहे हो ना वो एक ऐसी चीज पढ़ रहे हो जिसको कोई नहीं पढ़ता, याद रखना। सिंप्लीफिकेशंस, नंबर सीरीज, क्वाड्रेटिक, दुनिया इसी में उलझी हुई है। उसके लिए मेरा बुक है ना ब्रह्मास्त्र, पढ़ लो। ठीक है, आ जाओ। प्रॉफिट लॉस का अच्छा सवाल है, मजा आएगा। देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, देखो भाई, अच्छा सवाल है, चलो पढ़ते हैं, आ जाओ। सवाल ने क्या पूछा, पहले सवाल का मतलब समझना। सवाल का मतलब समझ में आया तो क्वेश्चन वैसे ही सॉल्व हो गया। बोल रहा है कि दो वैरायटी है बादाम की, एक बादाम सात सौ रुपए का है, एक बादाम आठ सौ रुपए किलो, उनको मिलाया गया, ये दो किलो खरीद लिया और ये तीन किलो खरीद लिया, तो दो किलो खरीदा तो चौदह सौ रुपए यहाँ दिए, तीन किलो खरीदा तो चौबीस सौ रुपए यहाँ दिए, तो रुपए कितने दिए आपने, चार चार आठ अड़तीस सौ रुपए दिए आपने, डन। ये आपकी सीपी, इतना क्लियर है सभी को। और आपने दो और तीन पांच किलो बादाम खरीद लिए, फिर आपने क्या किया, एक बाई पांच, दो और तीन कितने किलो बादाम खरीदे, पांच किलो, इसका एक बाई पांच यानी एक किलो बादाम आपने कितने रुपए का बेचा, नौ सौ बीस रुपए आपको यहां से मिल गए। बचे चार किलो बादाम, चार किलो बादाम जो है आपने ग्यारह सौ रुपए के हिसाब से बेचे, तो ग्यारह सौ के हिसाब से चार किलो बादाम, कच्चा बादाम चवालीस सौ है ना, तो जीरो चार दो तेरह है ना, कितना हो रहा है, नौ सौ बीस और चवालीस, नौ चार तेरह, तिरपन सौ बीस रुपए आपको यहां से मिल रहे हैं बादाम बेच के। अब पूछ क्या रहा है, बताइए आपका प्रॉफिट परसेंट, तो सिंपल है, तीन सौ अस्सी रुपए का और ये पांच सौ बत्तीस रुपए, जीरो से जीरो काट दो, ठीक है भाई। अब देखो उन्नीस दूनी अड़तीस, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, नाइनटीन एट जा वन सिक्सटी टू। कितने का प्रॉफिट हुआ? आठ का। किस पे? बीस पे इंटू सौ। तो बीस से काटा पांच बार, आठ पंजे चालीस परसेंट। सवाल कैसा लगा आपको? थम्स अप। ये पक्का बादाम है, सही कह रहे हो, कच्चा नहीं है, पक्का बादाम है। कच्चा बादाम वाले तो निकल गए अब, है ना? आ रहा है समझ में दोस्तों? चलो शेयर करो दबा के। तुम लोग फेसबुक पे शेयर नहीं करते हो क्या आपने? चलो शेयर करो, आ जाओ। क्वेश्चन नंबर नाइन, मैं गारंटी दे रहा हूं इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। पूर्णिमा गेमिंग, सॉरी क्या नाम है तुम्हारा, पुरुमिनियति, जो भी नाम है भाई तुम्हारा, इसके बाहर एग्जाम में देख लेना, मुझे बता देना। इतनी गारंटी दे रहा हूं कि पेपर इससे इजी आएगा, टफ नहीं आएगा। शाबाश, चलो बनाओ। हम्म, नॉर्मल क्वेश्चन यार, बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है। आओ, सवाल मजेदार है। Mahak want to sell skirts at a profit of बीस परसेंट, है ना? तो आपने क्या कहा कि मान लो मेरा सीपी हंड्रेड एक्स है, तो प्रॉफिट कितने का हुआ? बीस परसेंट का। तो सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी? एक सौ बीस एक्स। ठीक है बच्चे, अब कह रहा है कि उसने दस परसेंट कम खरीदा, दस परसेंट कम खरीदा, नाइनटी एक्स खरीदा, ठीक है, and sold it for rupees तीस रुपए कम पे बेचा, तो भी उसको प्रॉफिट हो गया बीस परसेंट का। बीस परसेंट का प्रॉफिट तो भी हुआ, यानी बीस परसेंट इसका प्रॉफिट हुआ, यानी अट्ठारह रुपए का प्रॉफिट हुआ, इतने का बेच रहा है। तो बताओ, ये पहले इतने का बेच रहा था, अब इतने का, तो कितने रुपए कम हुए? बारह एक्स कम हुआ और तीस। ये एक rrb clerk में कई बार आ चुका है। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? ढाई। सीपी मेरा कितना है? हंड्रेड एक्स, ढाई सौ रुपए। कई बार आ चुका है rrb clerk में। डन हो जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूं कि मैंने कहा ये सौ है, बीस का प्रॉफिट हुआ तो इतना का बेच रहा है। मैंने कहा दस कम पे खरीदता तो नब्बे, बीस का प्रॉफिट हुआ एक सौ आठ। तो बोल रहा है कि ये इससे कितना रुपए कम किया आपने? बारह, कितना कम किया था? तीस रुपए, इज इक्वल टू एक्स की ढाई, सौ बराबर ढाई सौ।
सही है। चलो वन मोर क्वेश्चन नंबर दस। तो दसवें सवाल पे हम पहुंच चुके हैं। अरे क्या हो गया भाई, क्या हो गया यार, इसको बुरा मान गया। चलो हो गया। बहुत प्यारा सवाल है। जितने सवाल करा रहा हूं देखो मैंने कोशिश ये भी करी कोई टाइप ना छूट जाए, मतलब प्रॉफिट लॉस के ना सारे टाइप कवर किए तो सारे टाइप का रिवीजन हो जाएगा आपका। चलो अट्ठाईस संतरे बेच रहा हूं तीस रुपए में, तो लॉस हुआ पच्चीस का। बताइए पच्चीस रुपए में कितने संतरे बेचूं कि पच्चीस का प्रॉफिट हो? बनाओ बनाओ शाबाश, इतना टाइम लगेगा। आ जाओ भाई, इतना टाइम ले लिया तो हो गया बस। तो फिर तो फिर तो तुम समझ लो कि तुम्हारी कितनी अच्छी प्रैक्टिस है। देखो मेरा ना यहाँ पे करवाने का मकसद बस यही है कि आप अपने आखिरी वक्त पर, देखो मैं जब कॉलेज में था तो मैं हमेशा सोचता था कुछ रिवीजन नोट्स हों, वही मैं उसी उद्देश्य के साथ आया हूं कि Revision Class है। चलो बाय सेलिंग अट्ठाईस ऑरेंजेस फॉर रुपीज तीस, आप प्राइस में मत छेड़ो, आप आर्टिकल को मत छेड़ो। अट्ठाईस ऑरेंज आपने बेचे, सेलिंग प्राइस है तीस रुपए। आप अभी कुछ मत छेड़ो, जो गिवन है आप वो लिखो। ये गिवन है ना कि अट्ठाईस संतरे बेच रहा है तीस रुपए में, ठीक है। सी लॉस हुआ ट्वेंटी फाइव का, तो इसका मतलब ये जो तीस है किसकी वैल्यू है, सेवेंटी फाइव की इंटू सौ निकालना है, तो ये अपना सीपी आ जाएगा। अट्ठाईस ऑरेंज की बात चल रही है और मुझे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। अगर मुझे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो तीस अपॉन सेवेंटी फाइव इंटू सौ, पच्चीस का प्रॉफिट चाहिए, एक सौ पच्चीस का बेचूंगा, तो सौ से सौ कटा, पच्चीस से तीन, पच्चीस से पांच, तीन से दस। तो कंक्लूजन क्या निकल कर आया कि अट्ठाईस ऑरेंजेस अगर मैं प्रॉफिट पे बेच रहा हूं तो कितने रुपए के बेच रहा हूं? पचास रुपए के बेच रहा हूं। हाँ या ना बोलो? पचास रुपए में मैं अट्ठाईस ऑरेंज बेच रहा हूं, अगर मुझे इतने का प्रॉफिट हो रहा है। बट सवाल ने पूछा पच्चीस रुपए में कितने बेचूंगा, तो जब पचास रुपए में अट्ठाईस, तो भाई पच्चीस रुपए में कितने बेचूंगा? आधे कर दो, चौदह संतरे बेचूंगा। ये रहा answer. Done. Thumbs up, thumbs up एक बार सब लोग फटाफट से बताओ सर, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? जल्दी जल्दी, hurry up hurry up, fast fast fast. Exam में आएगा तो बन जाएगा सर। एक बार जल्दी से हाँ या ना में बोलो। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आइए। इतना प्यारा सवाल कहीं नहीं मिलेगा, अगर ना अच्छा लगे तो कहना। चलो शाबाश, बहुत बढ़िया सवाल मैंने बनाया आप लोगों के लिए, और मुझे ऐसा लगता है कि ये सवाल बहुत कुछ सिखा के जाएगा आपको आज। आप 90% छोड़ दोगे इस सवाल को, लिटरली कह रहा हूं मैं, छोड़ दोगे, करोगे ही नहीं इस सवाल को। क्या वन सेकेंड, बहुत अच्छे, लग नहीं रहा कि मुझे तुम इसको अटेम्प्ट कर पाओगे। आ जाओ, इतना टाइम मैंने कहा ना, बहुत खूबसूरत सवाल है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा, आ जाओ। क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान से सुनो। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अम, अमित ने कुछ प्राइस पे खरीदा, जो कॉस्ट प्राइस है वो सत्तर से ज्यादा है लेकिन 99 से कम है, यानी इकहत्तर के बीच में 98 तक वो हो सकती है। उसकी कीमत कितनी हो सकती है मुझे नहीं पता, लेकिन बोला है कि इकहत्तर से अट्ठानवे हो सकती है। ठीक है, ही सोल्ड, अब जो सेलिंग प्राइस है वो इसकी रिवर्स है, रिवर्स मतलब रिवर्स है, तो प्रॉफिट जो हो रहा है वो अट्ठारह रुपए का हो रहा है। तो बताइए उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी है। देखो क्या करना है, सुनो, इकहत्तर से अट्ठानवे की वैल्यू ऑप्शन के साथ जाओ, क्या 79 हो सकती है, रख के देखते हैं। देखो मैंने कहा ये 79 हो सकती है और ये 97, इनके बीच का सत्रह में से नौ गया आठ, अट्ठारह रुपए आ रहा है ना, कुछ नहीं करना था, यही आंसर है।
और भी आप करके देख लो, इसमें अट्ठारह रुपए आ रहा है आंसर। सेवेंटी एट बताओ, एट्टी सेवन नहीं आएगा, एट्टी नाइन नाइनटी एट नहीं होगा, सेवेंटी टू ट्वेंटी सेवन नहीं है, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन तो क्या है ही नहीं, तो एक ही ऑप्शन है। तो कुछ ऐसे सवाल भी मिलेंगे जिसमें कुछ करना नहीं है, ऑप्शन के साथ जाना है और क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। तो mentally prepare for this type of questions as well, कि जहां पर कुछ करना नहीं है, सीपी उसी का रिवर्स एसपी है, तो मैंने कहा ऑप्शन के साथ मैंने कहा ये सेवेंटी है उसका रिवर्स कर दो, दोनों का डिफरेंस ये हो गया। आया ना हम साहब? चलो वन मोर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आ जाओ बेटा। डिस्काउंट, अच्छा सवाल है ये भी, है ना, बनाओ बनाओ समझ। आप अपने फोन को ना पूरा हॉरिजॉन्टल मोड में कर लो ऐसे, तो ज्यादा अच्छा क्लियर दिखेगा आपको। आप क्या करो, अपने फोन को ऐसे कर लो, ऐसे पढ़ो, कमेंट छोड़ दो अभी, क्वेश्चंस ऐसे रख लो और पूरा का पूरा आप इसको क्वालिटी इसकी ना अच्छी बढ़ा लो। चलो दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए, एक सौ छत्तीस रुपए का बेचा, एमआरपी दो सौ रुपए थी, पहला डिस्काउंट। अब देखिए कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि दो सक्सेसिव डिस्काउंट अगर हम दे रहे हैं तो याद रखना दो सक्सेसिव डिस्काउंट हमेशा ये होते हैं। पढ़ा चुका हूं, देख लेना मेरी बेसिक क्लास इसी यूट्यूब पर है, ठीक। ये देखो, तो अगर कोई भी सक्सेसिव डिस्काउंट देगा तो इस तरीके से देगा। अब सी, आपकी एमआरपी कितनी रुपए थी, दो सौ रुपए एमआरपी थी, और आपकी सेलिंग प्राइस कितनी थी, एक सौ छत्तीस रुपए। तो आपने कितने रुपए का डिस्काउंट दिया बताइए, डिस्काउंट कितने रुपए का दिया आपने? सिक्सटी फोर का डिस्काउंट दिया है ना, आपने डिस्काउंट दिया सिक्सटी फोर का, सिक्सटी फोर का डिस्काउंट दिया कितने पे दिया, दो सौ पे इंटू सौ। तो आपने कहा डिस्काउंट आपने दिया, ये देखिए हाउस दैट। हम साहब एक बार फटाफट से सारे बच्चे बताएंगे सर एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा। अरे कुछ तो बोलो कि एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा। बत्तीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, ये रहा, तो बत्तीस परसेंट का नेट डिस्काउंट दिया, पहला पंद्रह था, तरीका दूसरा बता दूंगा, डी माइनस पंद्रह डी अपॉन हंड्रेड, फिर आपने सॉल्व कर लेना है, इधर ले आओ, सत्रह इज इक्वल टू सौ में से पंद्रह गया, पिचासी डी बाई सौ, तो सेवनटीन फाइव जा डी बराबर ट्वेंटी। एक तरीका तो ये हो गया, ठीक, अच्छा तरीका है। वन मोर तरीका, दो सौ रुपये का था, पंद्रह परसेंट की डिस्काउंट दे रहा है तो एट्टी फाइव का बेच रहा है। दूसरा डिस्काउंट कितने का दे रहा है, डी का, बेच कितने का रहा है, एक सौ छत्तीस। आप डायरेक्टली भी बना सकते थे, इतना टाइम पास करने की जरूरत थी नहीं क्वेश्चन में। दो सौ रुपये एमआरपी है, पहला डिस्काउंट दिया, दूसरा डिस्काउंट डी दिया मैंने। वो डी मतलब जो आएगा वो हम याद रखेंगे कि जो भी हमारा डी होगा वो सौ में से माइनस करना होगा, ध्यान रखना, क्योंकि ये पिचासी पंद्रह परसेंट छूट दी तो पिचासी लिखा यहाँ पे। सॉल्व किया जीरो से जीरो, सेवनटीन फाइव जा सेवनटीन एट जा, टू से मैंने काटा फोर, तो डी की वैल्यू आ गई four by five. Four by five का मतलब क्या हुआ, एट्टी परसेंट। एट्टी परसेंट का मतलब क्या हुआ, डिस्काउंट दिया ट्वेंटी परसेंट। आप ऐसे भी कर सकते थे, दिस तरीका विल चेंज योर सलीका। ये तरीका लगाइए ना, ये थोड़ा लंबा तरीका हो जाएगा ना। आप देखिए एक क्वेश्चन को ही मैं इतना लेंथी क्यों बना रहा हूं, सीधा मैंने क्या बोला आपसे कि भाई दो सौ रुपए एमआरपी, पिचासी की छूट दी, डिस्काउंट डी है बराबर, तो डी बराबर फोर बाई फाइव यानी कि अस्सी होना चाहिए यहाँ पे। यहाँ पे अगर अस्सी है तो बीस की छूट दी, सही है। सेकंड अप्रोच अच्छी लगी होगी आप लोगों को, मुझे पता है, तो उस सेकंड अप्रोच के लिए लाइक कर दो यार। अब देखो इधर आओ, सुनो, तुम सब समझदार बच्चे हो, अर्थमेटिक अगर मैं पढ़ा रहा हूं तो तुम लोग खुद देख रहे होंगे कि कितने कम पढ़ने वाले हैं। अब यहीं पे आपको एक बात देखनी है कि पूरी दुनिया तो खैर एग्जाम नहीं दे रही है, भारत में जितने लोगों ने आरआरबी का पेपर भरा है हर बच्चा अर्थमेटिक नहीं पढ़ रहा है। सच्चाई है, वो क्या पढ़ रहा है, अर्थमेटिक को स्ट्रॉन्ग कैसे करें, अर्थमेटिक पढ़े कहां से, आजकल कौन से ज्यादा वीडियो देखे जाते हैं, कैसे अर्थमेटिक को मजबूत बनाएं। आपका अर्थमेटिक खराब है तो ये वाली डोज लें, लेकिन रोज लें, इस तरह के वीडियो से बच्चा को लगेगा। लेकिन पढ़ने की जब वीडियो की बात आती है तो वो देखना ही पसंद नहीं करता। उसको क्या चाहिए, वही मैं आपसे कह रहा हूं, मुझे एक्सरसाइज सुबह छह बजे कैसे उठें इसकी वीडियो देखना पसंद करूंगा, लेकिन छह बजे उठना पसंद नहीं है। चलो आ जाओ, आप सिलेक्शन होगा, भरोसा रखना खुद पे, ठीक है। चलो शाबाश, आ जाओ। बहुत प्यारा सवाल है, मतलब दिल खुश कर देगा, दिल छू लेगा। ये क्वेश्चन अगर आएगा तो पीओ में आए, क्लरिकल में नहीं आएगा, ठीक है। कंटेंट की देखो वैल्यू है यार मार्केट में, पढ़ा तो सभी अच्छा है ना भाई, कंटेंट देखो ना कि कितना अच्छा पढ़ा रहा हूं तुम लोगों के लिए। ऐसे रुको एक मिनट, एक मिनट ना, पहले इसको सही कर लूं जरा, रुक जाओ भाई रुक जाओ। इस सवाल को देख के तुम्हारा दिल खुश ना हुआ तो कहना। चलो स्टार्ट।
अनुष्का चौहान, मैंने तुम्हारा कमेंट पढ़ लिया, थैंक यू सो मच। अब तुम क्वेश्चन पे फोकस करो। चलो अनुष्का शर्मा, क्वेश्चन पे फोकस कर लो, वरना विराट कोहली नाराज हो जाएंगे। पढ़ लो, हो गया, आ जाओ। एक मिनट चौदह सेकंड तुमने इस क्वेश्चन में लिए और तुम्हें सच में नहीं पता चल रहा है कि क्वेश्चन ने क्या पूछा है ना। मैंने बोला भी था कि this question is very very interesting, अगर आएगा तो बेटा पीओ में आएगा, क्लरिकल में नहीं आएगा। और अच्छा सवाल है। मैं एक चीज पे बिलीव करता हूं कि आपके कॉन्सेप्ट्स अगर अच्छे हुए तो आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर लेंगे। दो सौ रुपये लेस ले लिख रहे, आ जाओ। चलो मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर कौन सा है? तेरहवां सवाल है, आ जाओ। बोल रहा है कि एक टॉय की कॉस्ट है पांच हजार रुपए और उसको मार्क किया फोर्टी परसेंट। अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, पहले पूरा पढ़ लेते हैं। एक कस्टमर ने क्या किया, वो दुकान में घुसा और उसने देखा कि वो very ask customer walk into the shop and seems really interested in the toy. वो इंटरेस्टेड था खिलौना खरीदने में। सेंसिंग दिस, ऐसा समझकर या ऐसा सेंस करके जो वो है दुकानदार, उसने क्या किया, लालची हो गया वो, और उसने मार्कअप अस्सी परसेंट कर दिया और उसने कहा कि बीस परसेंट की छूट दे रहा हूं। तो बताइए इस तरीके से हाउ मच मोर मनी और लेस मनी मोर लेस उसको मिलेंगे अगर वो ऐसी लालची हरकत ना करता। अच्छा सवाल है ना। सी अब करना कैसे, मैंने कहा मान लो पहले मेरी एमआरपी, सॉरी पहले मेरी कॉस्ट प्राइस सौ रुपए थी, सौ का मैंने खिलौना खरीदा, तो मैंने उसे कहा कि भाई तुम इसको एक सौ चालीस रुपए में मार्क कर लो, सिंपल है, नो कंफ्यूजन। सौ रुपए थी, मैंने कहा एक सौ चालीस रुपए का मैं तुम्हें बेच दूंगा। तुम मेरे पास आए, तुमने कहा arun sir पढ़ना तो आपसे ही है, अब मेरे को आ गया लालच। मैंने कहा भैया अब तो मौका है पैसा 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 कमाने का। मैंने कहा एक काम करता हूं, सौ रुपए का मुझे पड़ रहा है, मैं लालची में आ गया, मैंने कहा इसको अस्सी परसेंट बढ़ा के, सौ तो है ही, मैंने कहा मैं इसको अस्सी परसेंट बढ़ा के रखता हूं, मुझे पता है तुम्हें इसकी सख्त जरूरत है, तो मैंने एक सौ अस्सी पे रख दिया। और मैंने क्या काम किया, मैंने तुम्हें थोड़ा अपनी वो दिखाने के लिए दरिया दिली डिस्काउंट दे दिया बीस परसेंट। तो बीस परसेंट डिस्काउंट देनी, एट्टी परसेंट का बेच रहा हूं, तो मैं बेच कितने का रहा हूं, वन फोर्टी फोर। यहां कितने का बेच रहा था, यही एमआरपी थी, यहाँ कोई डिस्काउंट था नहीं, तो यहाँ भी इतने का ही बेच रहा था। तो देखो यहाँ इतने रुपए बेच रहा था, यहाँ इतने रुपए में। टेक्निकली उसको फायदा कितने रुपए का हो रहा है, देखो चार परसेंट अगर वो लालची, लालच लालच ना करता तो बेचारा चार परसेंट कम पे बेचता। चार परसेंट अगर वो लालची ना लाल, लालची नहीं करता तो वो चार परसेंट कम पैसे कमाता। चार परसेंट किसका? पांच हजार का। अप्रोच समझ में आई? तो यानी कि वो दो सौ रुपए लेस कमाता। लालच करने से उसने दो सौ रुपए ज्यादा कमा लिए और उस दो सौ रुपए की वो खरीद लाया क्या? एक मजेदार सी चप्पल जिसपे पहन के वो सुबह सुबह दौड़ लगाएगा। <laughs> सही है भाई, अच्छा क्वेश्चन था, मैंने कहा ना अच्छा क्वेश्चन है, मजा आएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चलिए शुरू हो जाइए। ये भी सवाल एग्जाम में करेगा बवाल। चलो सवाल इतना प्यारा है ना, मैं तुम्हें लिटरली कह रहा हूं, तुम नाइन्टी परसेंट जनता तो गलत करने वाली, मैं लिख के दे रहा हूं नाइन्टी परसेंट जनता इसको गलत करेगी। लिख दिया मैंने, चैलेंज है तुम लोगों के लिए। कितना ओवर कॉन्फिडेंट हूं देखो मैं तुम लोगों के ऊपर। नाइन्टी परसेंट गलत करेंगे मैं कह रहा हूं ना। अब तुम इसे मेरा कॉन्फिडेंस समझो या मेरा एक्सपीरियंस समझो या मेरा ओवर कॉन्फिडेंस, लेकिन मुझे पता है कि गलत करोगे। करण बोल रहे हैं सर आज मैं आपकी क्लास को यूके में शेयर कर दिया है। अब ये यूके का मतलब क्या होता है, उत्तराखंड या यूके का मतलब बताओ बेटा मुझे। है यूके मतलब एक तो उत्तराखंड हुआ और एक यूक्रेन। यूक्रेन से लाइव देख रहे हो क्या? <laughs> नाइन्टी परसेंट गलत बोल के काफी सारे लोगों ने आंसर दिया है पहला ऑप्शन। अब मैं बताता हूं मैंने ऐसा क्यों लिखा था। मुझे पता था कि ये क्वेश्चन इतना टफ नहीं है, लेकिन ये लिखने से कई बार क्या होता है, हमारे अंदर की जो कहते हैं ना शक्तियां हैं वो थोड़ा जागरूक हो जाती हैं। जब कोई तुम्हें चैलेंज करे ना, तुम समझ लेना चेंज होने वाले हो। याद रखना, मैं तुम्हें आज कह रहा हूं इस बात को, अगर कोई तुम्हें चैलेंज करे तो तुम चेंज होने वाले हो, ये बात याद रखना। इसलिए मैं अक्सर बोलता हूं कि लाइफ में चैलेंज जरूरी है दोस्त। तो इस क्वेश्चन में मैंने तुम्हें चैलेंज किया तो तुमने इस क्वेश्चन के लिए बहुत ध्यान से जवाब दिया, वरना इसमें सिली मिस्टेक्स क्या हो सकती थी अगर मैं ये नहीं लिखता, बताता हूं। कॉस्ट प्राइस उसकी चार रुपए है, बहुत अच्छे।
शॉपकीपर ने चौवन रुपए दर्जन पे बेचा, तो चौवन रुपए दर्जन यानी कि यही तो हुआ, दर्जन में बारह होते हैं, तो यानी कितने का बेच रहा हूं, साढ़े चार रुपए का बेच रहा हूं, और दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, सेलिंग प्राइस लिखा हुआ था। हम लोग क्या करते हैं, हम इसको गलती में क्या करते हैं, अगर मैं ये नहीं लिखता तो तुम बोलते दस परसेंट का डिस्काउंट दिया मतलब ये नाइन्टी परसेंट की वैल्यू, तुम डेफिनेटली ये करते और यहां से तुम निकालते एमआरपी पांच रुपए, हाँ या ना, ऐसे ही करते कुछ लोग। यही बस यही बात मुझे आपको समझानी थी कि ये ऐसा नहीं है। यहाँ पर यहाँ पर डिस्काउंट जो दिया उसने वो इस पर डिस्काउंट दिया है टेन परसेंट, तो न्यू एसपी कितनी हो जाएगी, न्यू एसपी इसका टेन परसेंट यानी साढ़े चार का नाइन्टी परसेंट, तो या फिर सीधा कर लो फोर पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो find the ratio of profit percent after giving the discount. अगर डिस्काउंट दे रहा हूं तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, चार से इतने का बेचा तो प्रॉफिट हुआ पॉइंट जीरो फाइव का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। किस पे काउंट होगा, चार पे इंटू सौ। और अगर मैं डिस्काउंट नहीं देता तो मैं इतने रुपए का बेचता हूं, साढ़े चार का, यानी पचास पैसे का, point five by hundred into सौ, दोनों का रेशियो ये और ये चार आएगा, सॉरी ये कैंसिल हो गया। अब देखो पांच अपॉन सौ रेशियो पांच अपॉन दस, हाउस दैट point zero five five, तो ये और ये ये भी कटा, तो आपने क्या बनाया वन रेशियो, तो आपने क्या बोला ये रहा। सही है सर, अच्छा लगा क्वेश्चन, मजा आया। तो यही बात जीवन में याद रखना, कोई तुम्हें चैलेंज करे तो उसका मतलब तुम चेंज हो सकते हो। मैं एक ही बात बोलूंगा, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस आ सकते हैं एग्जाम में। आज हमारा मकसद क्या है कि हम रिवीजन कर रहे हैं प्रॉफिट लॉस का। यार सच आपको इस बात की इंपॉर्टेंस की मुझे नहीं पता है कि नहीं है, मुझे पता है कि जो आखिरी वक्त में रिवीजन कर रहा है उसे कितना फायदा होने वाला है, वो कितना खुश होगा इस समय कि वाह प्रॉफिट लॉस आखिरी में रिवीजन हो गया, मजा आ गया यार चलो। यानी मेरे अगर आपके आज पच्चीस में से बीस सवाल भी सही हुए ना सर, कॉन्फिडेंस आसमान पे होता है। कैसी बात कर रहे हो आप? अगर पच्चीस में से आज बीस सवाल भी सही हुए तो कॉन्फिडेंस आसमान पे होगा एग्जाम देने से पहले। कहते हैं ना कि वो सीना छप्पन इंच का हो जाता है, तुम्हारा साठ इंच का हो जाएगा, ठीक है, सही है ना। तो क्वेश्चन को समझना है कि चार रुपए का था, इतने का बेचा, कि कहां से आया, चौवन रुपए दर्जन, डिस्काउंट दिया इतने रुपए का, तो डिस्काउंट दे रहा है तो इतने का, डिस्काउंट नहीं दे रहा है तो इतने का, दोनों का रेशियो।
ठीक है अंकुश, रिपीट कर दिया तुम्हारे लिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अरे वाह ये सवाल ने यार मुझे ना हमेशा से क्या किया है, इंस्पायर किया है कि इतने फ्री इतने के बदले, बड़ा इंस्पायर करता है ये सवाल। और कई बार तो इतना इंस्पायर करता है कि मैं सवाल को देखने के बाद शॉपिंग कराता हूँ। चार लेमन फ्री दे रहा है बारह खरीदने पर, लो भाई बनाओ, चार संतरे फ्री है, बारह खरीद लो। बनाओ बनाओ शाबाश। क्लास डेढ़ घंटे चलेगी पूरी, साढ़े नौ तक। एक मिनट उन्नीस सेकंड। अरे भाई मेरे दोस्त आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो इस तरह के कॉन्सेप्ट एग्जाम्स में बहुत आते हैं और ये कॉन्सेप्ट्स मैंने डिस्कस भी किए हैं प्लस वगैरह पे। और जो बच्चे आप में से कितने लोग हैं जो मुझ पे प्लस पे पढ़ते हैं, प्लस क्लास मेरी ज्वाइन कर लो, एक बेसिक फाउंडेशन क्लास, उस पर मैं सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करता हूँ। आज से मेरा टाइम एंड वर्क एक नया टॉपिक शुरू हुआ है, आ जाओ। चार लेमन फ्री दे रहा हूँ, जो फ्री दे रहा हूँ ना वो भी एक तरीके का डिस्काउंट होता है। आपने देखा होगा buy one get two, buy three get five, तो इस तरह का मतलब डिस्काउंट ही होता है वो भी, है ना। तो जिस डिस्काउंट परसेंट क्या होता है इस केस में कि जितने आपने फ्री आर्टिकल दिए, ठीक, अपॉन टोटल आर्टिकल, सही है मेरे भाई। तो जितने आपने फ्री आर्टिकल दिए अपॉन इंटू सौ, ये डिस्काउंट निकालने का तरीका होता है, नोट कर लेना आज। तो डिस्काउंट कितने के दे रहा है, चार लेमन दे रहा है, कितने खरीदने पर बारह चार सोलह आर्टिकल है ना, बारह मिले, चार और फ्री मिल गए, सोलह मिल गए, इंटू सौ। तो चार से मैंने चार काटा तो डिस्काउंट दे रहा है वो इतने परसेंट का। तो एक डिस्काउंट ये हुआ, एक और डिस्काउंट दे रहा है बीस का, कोई बात नहीं भाई, तो दो डिस्काउंट दे रहा है ना, पहला डिस्काउंट 25 का दिया, दूसरा और फिर प्रॉफिट कमा रहा है। कैसे बनाएंगे? सी, मैंने कहा एमआरपी मेरी एम है, और ध्यान से सुनना, 25 की छूट दी, 75% का बेच रहा हूं। फिर मैंने 20 की छूट दी, 80 का बेच रहा हूं, तो ये मेरा आ गया सेलिंग प्राइस। हाँ या ना सर? थम्स अप कीजिए। एमआरपी मेरी एम थी, ध्यान रखना, और 25 की छूट दे रहा हूं तो 75 का बेचा, फिर 20 की छूट दी तो 80 का बेचा। सॉल्व करने पे एमपीएफसी का एमपीएसपी का रेशियो 25 से 3, 25 से 4, 20 से 4, 20 से 5। तो आपने क्या कहा, एम अपॉन एसपी, 4 से 4, 5 वहां चला जाएगा और ये 3। How's that? Comment fast. और प्रॉफिट हुआ मुझे 20%। 20% का मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब हो गया कि सीपी अगर 5 है तो एसपी मेरा कितना है, 6, बट एसपी तो मेरा 3 है, तो यहां मल्टीप्लाई 2 से कर दो तो ये 10 हो गया और ये 6 हो गया। तो फाइंड द कॉस्ट प्राइस और एमपी, तो कॉस्ट प्राइस मेरी 5 है, एमपी मेरी 10 है, तो एक अनुपात दो। मैंने कहा ना पीओ में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। डन, रिपीट करना है, मुझे मालूम था। देखो डिस्काउंट परसेंट जब भी इस तरीके का कॉन्सेप्ट होगा कि इतने आर्टिकल फ्री दे रहा हूं इतने खरीदने पर, तो बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है कि जितने आर्टिकल फ्री दिए अपॉन टोटल आर्टिकल, तो 4 आर्टिकल फ्री दिए 16 खरीदने पर, मैंने कहा इतने परसेंट का डिस्काउंट दिया। फिर मैंने कहा एमआरपी मेरी एम थी, 25 की छूट दे रहा है इतने का बेच रहा है, फिर 20 की छूट फिर दे रहा है इतने का बेच रहा है, बराबर एसपी होता है। तो यहां से काट पाट करके एसपी एमपी का रेशियो ये आया था। और इसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट के अकॉर्डिंग 5 और 6, 6 के अकॉर्डिंग यहां 2 से मल्टीप्लाई तो 10 और 6। तो मैंने कहा कि कॉस्ट प्राइस 5 है, एमआरपी 10 हो गई। अब फास्ट, जिनको पढ़ना है वो सीरियस रहो बने, जिनको नहीं पढ़ना बिल्कुल जाइए। मैं तुमसे कहूंगा एग्जाम दे के आइए। सही बात है, एक बार फेलियर होना भी जरूरी है ताकि इंपॉर्टेंस पता चले अर्थमेटिक की। सही है ना? सक्सेस भी लगा सकते हो डी वन डी टू वाला तरीका, बहुत लंबा हो जाएगा बस। चलो क्वेश्चन नंबर 16 आ जाओ शाबाश। चलो अच्छा क्वेश्चन है, तो एग्जाम में भी आया हुआ आरआरबी के।
चलो आ जाओ। ए और बी दो आर्टिकल है भाई, 25 का प्रॉफिट हुआ, 40 का हुआ, प्रॉफिट हुआ एक सौ अठहत्तर रुपए का, पहले की कॉस्ट प्राइस 120 का में बी से बी बताइए। बड़ा प्यारा सवाल है, मतलब I don't know कि आप लोगों ने क्यों छोड़ दिया सवाल को। कॉस्ट प्राइस ए जो है वो एक सौ बीस रुपए कम है 20 है, और ए में कितने का प्रॉफिट हुआ, 25 का। सी मैंने कहा एक आर्टिकल ए है, देखो याद रखना कि कुछ भी पढ़ो, कुछ भी पढ़ो, एक चीज दिमाग में हमेशा रखना, आर्टिकल 12 है सर, कौन से वाले में 12 है भाई? ओ भाई इधर आओ लाला। At the purchase of 12 lemon, खरीद 12 रहा हूं, खरीद 12 रहा हूं, 4 फ्री मिल रहे हैं, 16 आर्टिकल जेब में आए ना भाई। नींद आ रही है तो सो जाओ, लेकिन ध्यान से पढ़ लो। 12 तो मैंने खरीदे हैं, 4 मुझे फ्री मिले, तो आर्टिकल तो जेब में 16 आए भाई। चलो आ जाओ। तो एक आर्टिकल है, मान लो इसकी कीमत सौ एक्स है, इसकी कीमत सौ वाई मान लो, सौ वाई क्यों माननी, ए क्या है एक सौ बीस रुपए ज्यादा है तो एक सौ बीस रुपए कम हो जाएगा, लो बराबर। अच्छा यहां पर प्रॉफिट कितने का हुआ, इतने का हुआ, पच्चीस परसेंट लिखा हुआ है ना। यहां पर प्रॉफिट कितने का हुआ, फोर्टी परसेंट, यानी फोर्टी एक्स, फोर्टी परसेंट इतने का प्रॉफिट। दोनों का प्रॉफिट कितना है दोस्त, ये देखो, ये और ये दोनों का प्रॉफिट 25 और ये sixty five x minus forty eight, profit हुआ one seventy eight, sixty five x, आठ और आठ सोलह, इक्कीस और एक बाईस। हाउस दैट मेरे भाई। सी अच्छा थर्टीन फाइव जा थर्टीन वन जा थर्टीन, कट नहीं रहा ना, कोई बात नहीं। तो ये समझ आया कि नहीं आया, पहले तो ये बात देखो। पूरा प्रॉफिट कितने का हुआ, वन सेवेंटी एट का। सीपी ऑफ बी निकालना है, कोई बात नहीं, किससे काट सकते हैं, तेरह से नहीं कट रहा है क्या, ये डिविजिबल नहीं हो रहा है, अरे सॉरी उल्टा, कोई बात नहीं, बताता हूँ गलती क्या हुई। ये प्लस होना था, सुनो और आपने पढ़ा बोला नहीं यार, ए कम है तो ये ज्यादा होगा यार, ये ज्यादा होगा भाई, तभी तो कहूँ गलती क्यों हो रही है। तो यहाँ जाएगा 130 हो जाएगा, ये ज्यादा है, सॉरी लिखा है ना, ये कम था तो ये ज्यादा है, लिखा है ना, देखो एक मैं दिमाग से निकल गया। और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो, बस x की वैल्यू दो आ गई तो पूछ रहा है कि सीपी बताइए, ये रहा, तो 200 और ये 320, बोलो भाई बोलो। ये आरआरबी में आ चुका सवाल है और पीओ में आया हुआ, क्लरिकल में नहीं, तो एग्जाम में आएगा तो बन जाएगा सर, हाँ या ना बोलो, थम्स अप। चलिए क्वेश्चन नंबर 17, आइए फटाफट से आइए। लो पूरा प्रॉफिट लॉस रिवाइज करा दूं आज, आज मैंने, ठीक है भाई। चलो जो लोग इसको रिकॉर्डेड भी देखें ना तो शेयर और कर देना। अच्छा सवाल है, क्लरिकल में आ सकता है। 40 सेकंड मेरे हिसाब से। इतना टाइम नहीं देना इसको। देखो सवाल ने बहुत प्यारा सवाल था कि आर्टिकल को इतने का प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट का मतलब ही क्या हो गया कि सीपी 3 है, प्रॉफिट 1 का हुआ, एसपी हो गया 4, और मार्क प्राइस जो है वो 50% ज्यादा है कॉस्ट प्राइस से, तो एमआरपी क्या है 50% ज्यादा, इसका 50% 1.5 रुपए ज्यादा है, 4.5 रुपए, सीधी बात है। तो डिफरेंस रेशियो निकालना है एमआरपी और सेलिंग प्राइस, तो 4.5 रेशियो 4, पॉइंट हटा 0, 5 9 जा 5 8 जा। क्लरिकल में आने वाला क्वेश्चन था। Done. This type of questions clerical. Question number 18, चलो rrb po 2021 में आया हुआ था सवाल। चलो शाबाश मेरे शेरों। देखो अब की बार सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं हम लोग, है ना। ये नहीं सोचना सारे बच्चे जितने भी यहाँ आए हुए हैं, अगर आपके 4 क्वेश्चन 5 क्वेश्चन कम बन रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अभी वक्त है तुम्हारे पास। चलो शाबाश।
से पूछा गया सवाल था, पीओ का सवाल था, अच्छा सवाल है, क्वालिटी मिलेगी आपको इस क्वेश्चन में ना, अच्छा क्वेश्चन है। देखो सवाल को पहले पूरा पढ़ना है फिर उसको फ्रेम करना है। सवाल ने क्या पूछा, कॉस्ट प्राइस ऑफ बी दो सौ रुपए ज्यादा है ए से, बी को बेचा दस प्रॉफिट पे, ए को बेचा चालीस लॉस पे, सेलिंग प्राइस का रेशियो चार ग्यारह है। तो सवाल का कहना है कि A is sold at twenty percent loss, तो what will be the selling price C. देखो बेटा पीछे से पकड़ता हूं, ए और बी पीछे से पकड़ रहा हूं, ठीक है, पीछे से। तो मैंने कहा इनकी सेलिंग प्राइस दे रखी है, मान लो इसकी सेलिंग प्राइस है चार, इसकी सेलिंग प्राइस है ग्यारह, फोर्टी परसेंट का लॉस हुआ, ठीक है। ध्यान से सुनना, बड़ा अच्छा सवाल है ना। तो मैंने क्या बोला, अगर मान लो इसको चालीस, इसको ऐसे भी कर सकता हूं, तो यहां पे जो मुझे लॉस हो रहा है, यहां पे लॉस कितना हो रहा है, फोर्टी परसेंट। फोर्टी परसेंट का अगर मुझे लॉस हो रहा है तो this is the value of sixty percent, हाँ या ना बोलो। तो मेरी कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी कि चालीस जो है वो सिक्सटी की वैल्यू है इंटू सौ, तो बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, तो यहाँ पे मेरा सीपी आ गया दो सौ बाई तीन। यहाँ पे मुझे प्रॉफिट हुआ टेन परसेंट का, तो ये एक सौ दस की वैल्यू मेरा यहाँ सीपी हो गया सौ, हाँ या ना बोलो। अब मेरे दोनों के सीपी भी रेशियो में निकल गए, देखो ये देखो, और बोल रहा है कि बी दो सौ रुपये ज्यादा है, तो ये इससे कितना ज्यादा है, देखो ये सौ रुपये है, वो दो सौ बाई तीन है, तो रेशियो मैंने बनाया तो रेशियो आ गया थ्री रेशियो टू, सीपी का रेशियो। तो ये इससे कितना ज्यादा है, ये बी है, ये ए था, एक की वैल्यू कितनी है दो सौ, तो इसकी वैल्यू भी आ जाएगी। भाई आप ऐसे रखो ना कि ये इससे कितना, रेशियो मत बनाओ, ये हो गया तीन सौ और दो सौ, तो ये इससे कितना, मतलब कहने का मेरा बेसिक मतलब क्या है कि यहां से हमारे कॉस्ट प्राइस आ जाएंगे, ठीक है, हाँ या ना बोलो। अब यहां से हमारे कॉस्ट प्राइस आएंगे सौ बराबर दो सौ एक बराबर, जैसे मर्जी आपको वैसे करना है, जैसे मर्जी वैसे, कि ये इससे कितना ज्यादा है तो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, ये इससे कितना ज्यादा है तो ये हो गया, इससे माइनस करना है तो minus that is equal to दो सौ, तो तीन सौ में से दो सौ गया, हंड्रेड बाई तीन बराबर दो सौ, एक बराबर छः। तो क्या पूछ रहा है वो, किसकी कीमत, सेलिंग प्राइस ऑफ ए पूछ रहा है ना वो, तो कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई कर लो, तीन दूनी छः, यानी चार सौ रुपये हो गई इसकी कीमत, चार सौ रुपये की है। अब मुझे बीस परसेंट का लॉस हुआ, यानी कितने का बेच रहा हूँ, अस्सी परसेंट, तो मैं बेच रहा हूँ तीन सौ बीस। How's that?
Comment fast, comment fast, जल्दी से बोलो, everyone fast, hurry up. Clear है सभी को? एक बार जल्दी से बोलो। चलो नेक्स्ट एक और क्वेश्चन नंबर 19 आ जाओ। अच्छा सवाल है, ये वाला क्वेश्चन रह गया था यार आज, है ना, फॉल्स वेट वाला। जल्दी जल्दी आओ, फटाफट आओ, बनाओ बनाओ बनाओ, शाबाश शाबाश। एक बार सारे के सारे बच्चे बेटा वीडियो को लाइक कर दो। बनाओ बनाओ बनाओ, अच्छा सवाल है, मजा आएगा इसे करने में। देखो ये वाला सवाल मैं सोच रहा था कि आप लोगों को जरूर पढ़ाऊं। Lalit markup is good by 40% और डिस्काउंट दिया उसने इतने का। सी ललित ने 40% मार्क किया तो सीपी अगर 100 है तो भाई एमआरपी कितनी हो गई 140। डिस्काउंट दिया मैंने 10% का, सेलिंग प्राइस कितनी हो गई 10% यानी 90%, तो 49 जा 126। हाउस दैट। तो प्रॉफिट कितने का हो रहा है 26% सीधा। ये वाला स्टेटमेंट सबको समझ में आया कि नहीं आया? कुछ कंफ्यूजन है तो पूछ लो। फास्ट हरी अप कि भाई 100 रुपए था, 140 पे मार्क किया, 10 की छूट दी 14 रुपए की, इतने का बेच रहा, इतने का प्रॉफिट हुआ। उसके अलावा मैं फॉल्स वेट का भी यूज कर रहा हूं, 1000 ग्राम के बदले मैं 800 ग्राम दे रहा हूं, तो कितने का प्रॉफिट हुआ 200 ग्राम का प्रॉफिट हुआ। किस पे काउंट होगा 800 पे। प्रॉफिट हुआ 25 का। एक प्रॉफिट, दो प्रॉफिट, अब दोनों प्रॉफिट को क्या करना है, एक बनाना है। एक कैसे बनाएंगे, मर्ज कर दो सक्सेसिव से, ठीक है। तो 25 26 प्लस 25 इंटू 26 अपॉन में 100, इक्यावन, पच्चीस से चार बार, फोर सिक्स जा फोर फाइव जा साढ़े छः, तो सत्तावन पॉइंट डन। सारे के सारे टाइप मैं कवर करा रहा हूं आपके, ठीक है।
क्लियर? ठीक है, लास्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी, चलो लास्ट, ठीक है। अच्छा, rrb po में अच्छा सवाल पूछा गया था दो हज़ार इक्कीस का, ये बनाओ शाबाश बेटा, मजा आ रहा है नहीं आ रहा पहले ही बताओ। कमेंट भी देख लेता हूँ यार तुम लोगों के कमेंट क्या चल रहा है, क्योंकि बीच बीच में हमारे तो कुछ स्पैम भी आ जाते हैं, और मेरे सेशन में तो कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो लोग भेजते हैं उनको कि जाओ कमेंट करके आओ, समझ रहे हो, क्योंकि अर्थमेटिक तो मैं ही पढ़ा रहा हूँ और दो चार लोग हैं ऐसे वो भी पढ़ा रहे हैं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए, लेकिन जनता ज़्यादातर लोग क्या पढ़ा रहे हैं तो पेपर पढ़ा रहे हैं या फिर है ना, तो इसलिए मेरा तुम लोगों से साफ साफ कहना है कि भाई पेपर भी पढ़ो, मैं ये नहीं कह रहा पेपर मत पढ़ो, अर्थमेटिक टॉपिक वाइज बहुत जरूरी है। अब लाइक करने फटाफट से वीडियो कर दो, आ जाओ। आज का हमारा आखिरी सवाल है, बीस क्वेश्चंस काफी अच्छे रहे आज के हमारे, पांच क्वेश्चंस मैं तुम्हें घर के लिए दे दूंगा आज, इसको ट्राई करना। Find the total profit on selling अट्ठारह आर्टिकल हुज कॉस्ट प्राइस पच्चीस परसेंट कम है मार्क प्राइस से, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया while selling price of each article. ये रहा, देखो सेलिंग प्राइस कितने रुपए है, चौंतीस रुपए है। अगर आप पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हो किस पे, एमआरपी पे, तो इसका मतलब ये जो एमआरपी अगर मुझे निकालनी है तो जो ये चौंतीस है ये एट्टी फाइव की वैल्यू हुई, क्यों, इंटू सौ, तो सेवनटीन टू जा सेवनटीन फाइव जा फाइव से बीस बार, तो आपकी जो एमआरपी हो गई वो चालीस रुपए हो गई, क्यों? ठीक है सर, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, आ जाओ। अब कह रहा है कि अट्ठारह आर्टिकल को बेचने पे कितना प्रॉफिट हुआ, कॉस्ट प्राइस पच्चीस परसेंट लेस है एमआरपी से। कॉस्ट प्राइस क्या है, पच्चीस परसेंट यानी एक बाई चार, तीस रुपए, कॉस्ट प्राइस तीस हो गई, और सेलिंग प्राइस कितनी है, चौंतीस, तो एक आर्टिकल पे चार रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। कितने आर्टिकल है, अट्ठारह, पूरा प्रॉफिट।
सही है सर, मजा आया? तो ये क्वेश्चन पूछा गया था पिछली बार, मैंने कहा इसको डिस्कस कर लेता हूँ। ठीक, सही है। प्रियंका सैनी, इसको और शॉर्ट, कितना शॉर्ट करूं, अब तुम चाह रहे हो बिल्कुल ही ना पेन उठाना पड़े, तो यार ऐसा पॉसिबल नहीं है। देखो कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको फंडामेंटल तरीके से लगाने पड़ेंगे। पांच सवाल मैं घर के लिए दे रहा हूं, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, सारे क्वेश्चंस इजी हैं। ये देखो पांचों क्वेश्चंस काफी इजी हैं, ठीक है। चलो, कैसा लगा आपको सेशन आज का, पहले तो मुझे ये बताओ, मजा आया सर? देखो मैं ये कह रहा हूं कि Profit Loss का ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे।